ये हमारा रिकॉर्डेड लेक्चर रहेगा, जहाँ पे हम लोग कम से कम छः दिन, मैक्सिमम आठ से नौ दिन का भी लेक्चर हो सकता है, डिपेंड अपॉन हमारे सिलेबस किस तरीके से चलते हैं उसको और आपके क्वेरी कैसे रहता है, जिसमें हम दोनों पार्ट कवर करेंगे, सेलर एंड बायर दोनों। ये ट्रेनिंग जो रिकॉर्डेड होगा ये हमारे BHAGAT TECHNO ऐप पे मिलेगा, तो आप यहाँ से हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। ये हमारा वेबसाइट है tendo solution dot co dot in, यहाँ से भी, या फिर PLAY STORE में आप सर्च कर सकते हैं। PLAY STORE में सर्च यदि करेंगे BHAGAT TECHNO करके तो भी आपको हमारा एप्लीकेशन मिल जाएगा, BHAGAT TECHNO। तो देखेंगे यहाँ पे, तो ये देखिए ये हमारा PLAY STORE पे अवेलेबल है ये एप्लीकेशन, तो आप यहाँ से भी हमारा डाउनलोड करके रख लीजिए। तो जो भी रिकॉर्डेड लेक्चर होगा वो हमारे BHAGAT TECHNO application पे ही मिलेगा। ये साइट है हमारा जेम का, gem dot G O V dot in, जिसका मतलब है गवर्नमेंट ई मार्केट। ये एक ई मार्केट प्लेटफॉर्म है only for government. Government body, that means क्या हो गया गवर्नमेंट का मतलब, जैसे कि यहाँ पे कोई भी ई कॉमर्स वेबसाइट में दो पार्ट होते हैं, है ना, एक सेलर और एक बायर। ये दो पार्टी होते हैं, सेलर जो कोई बेचता है और बायर खरीदने वाले। तो ये जेम के पोर्टल में ये एक प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे हम लोग सिर्फ और सिर्फ सेलर होंगे। बायर कौन होगा? बायर डिपार्टमेंट, गवर्नमेंट बॉडी होगी, कोई भी, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, गवर्नमेंट बॉडी, गवर्नमेंट बॉडी है ना, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट हो या पीएसयूज कंपनी हो, ये लोग ही सिर्फ बायर होंगे। हम लोग यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सेलर है, मतलब हम यहाँ से कोई चीज खरीद नहीं सकते। हमारे यहाँ पे खरीदने का मुझे राइट्स नहीं मिलेगा जेम के पोर्टल पे, सिर्फ हम यहाँ पे सेल जरूर कर सकते हैं। इसीलिए हम इसको गवर्नमेंट ई मार्केट बोलते हैं। नहीं तो ई मार्केट के प्लेटफॉर्म तो बहुत सारे हैं, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि अमेजन, फ्लिपकार्ट जैसे बहुत सारे वेबसाइट्स हैं, वहाँ पे हम दोनों कर सकते हैं, सेल भी कर सकते हैं और बाय भी कर सकते हैं। जेम पे सिर्फ और सिर्फ हम सेलर होंगे, बायर डिपार्टमेंट होगा, इसलिए हम इसको गवर्नमेंट ई मार्केट बोलते हैं। क्लियर है?
ठीक है, ट्रेनिंग हमेशा हम लोग एकदम बेसिक से लेंगे, स्टार्ट से एकदम। बोलिए, कोई डाउट से किसी को?
No sir.
चलिए, तो हम एक बार सिलेबस के बारे में हम आपको थोड़ा क्लियर कर देते हैं। सिलेबस यदि आप हमारी वेबसाइट पे जाएँगे तो यहाँ पे आपको सिलेबस का डिटेल्स मिल जाएगा। हमने यहाँ पे सिलेबस अपने डाल के रखे हैं, तो सिलेबस में हम लोग क्या-क्या कवर करेंगे। जैसे डे वन पे आज हमारा इंट्रोडक्शन, रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में बात करेंगे कि जेम के क्या-क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, जीएफआर क्या-क्या रूल्स फॉलो करता है, है ना, जिसमें 144 एंड 149 के अकॉर्डिंगली रूल्स लागू हो जाते हैं। तो और सभी जेम में हम लोग आज थोड़ा-थोड़ा सेलर का पार्ट भी एंड बायर का पार्ट भी, सभी के बारे में थोड़ा-थोड़ा डिटेल्स आप जानेंगे। हर एक टॉपिक्स को जो हमारे लिए बहुत, मतलब सभी टॉपिक्स को तो टच नहीं कर पाऊँगा, पर जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आगे जाके, जो हमारे रेगुलर हम लोग काम करेंगे, जैसे कैटलॉग मैनेजमेंट हो गया, बीड मैनेजमेंट हो गया, है ना, L one process, direct purchase, ये जो बेसिक पार्ट है Q one, Q two, Q three, Q four, ये जो चीजें हैं इसके बारे में हम लोग थोड़ा फोकस करेंगे, इसको थोड़ा सा हम लोग समझेंगे। इतना समझेंगे तो कि यह हो जाएगा कि हम जेम को बहुत अच्छे तरीके से जानने की कोशिश करेंगे। फिर कल से हमारा ये प्रॉपर लेक्चर चालू होगा, जिसमें सेलर रजिस्ट्रेशन, पहला सेलर पार्ट कवर करेंगे, फिर बायर। तो पहला होगा सेलर का रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन के बाद हमें उसका प्रोफाइल अपडेट करना पड़ता है, तो प्रोफाइल अपडेट, कॉजन मनी जो यहाँ पे एक डिपॉजिट को तौर पर आपको जमा करना पड़ता है, वो क्या होता है, उसके टर्म्स एंड कंडीशन क्या है, उसमें एग्जम्पशन किसको किसको है, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। और माय अकाउंट, जहाँ पे सेकेंडरी यूजर आपके प्रोफाइल का मोबाइल नंबर बदलना, ईमेल आईडी बदलना, है ना, ये सब चीजें हमारा माय अकाउंट में रहेगा। ये हम लोग सेकेंड डे के लेक्चर में कवर करेंगे। थर्ड डे के लेक्चर में प्रोडक्ट को पेयर करना, पेयर करना में जैसे क्यू वन, क्यू वन को तो पेयर नहीं कर सकते, आगे हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। Q two, Q three, Q four में Q five and Q six भी होता है, पर वो ज्यादातर यूज में नहीं है। प्रोडक्ट क्लोन एंड नया प्रोडक्ट को कैसे तैयार करते हैं, जो जेम के मार्केट में प्रोडक्ट कैटेगरी है पर प्रोडक्ट नहीं है, हमें अपने तरीके से कोई प्रोडक्ट चाहिए तो उसको नए तरीके से कैसे डाल सकते हैं। सर्विस के कैटलॉग, सर्विस कैटलॉग जैसे कि मैन पावर हो गया, cab and taxi hiring service हो गई, कैटरिंग सर्विसेज हो गया, फैकल्टी मैनेजमेंट, एएमसी, ये सब जो है सर्विस के कैटेगरीज में आते हैं। तो सर्विस के कैटेगरी में हम लोग कैटलॉग कैसे डाल सकते हैं और उसके रूल्स एंड रेगुलेशन क्या होते हैं, ये हम लोग डे थ्री में जानेंगे।
डे फोर में रीसेलर पैनल, जिसको Q2 के लिए स्पेशली रखा गया है, जहां पे ऑथराइजेशन कोड यूज होता है, वो थोड़ा जानेंगे। ओईएम पैनल, यदि आप मैन्युफैक्चरर हो या आपके पास मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है तो जेम पे आप ओईएम बन सकते हैं। तो ओईएम कैसे बनेंगे? ओईएम बनने के बाद आपको आपका ब्रांड अप्रूवल कराना पड़ता है, ताकि ये आपका ब्रांड है, तो वो ब्रांड अप्रूवल का प्रोसेस और टेंडर। फिर हम लोग आ जाएंगे टेंडर पे, टेंडर को कैसे सर्च करते हैं जेम के ऊपर। फिर बिड स्टडी, टेंडर के फॉर्म को स्टडी करना, मेक इन इंडिया, उद्यम, पास्ट परफॉर्मेंस, ये सभी चीजों के बारे में जानेंगे। प्रोडक्ट बिड, फिर सभी टाइप के बिड को भरना, product bid, service bid, PAC bid जिसको प्रोप्राइटरी आर्टिकल सर्टिफिकेट बोलते हैं, बीओक्यू बिड, कस्टम बिड और सर्विस बिड एंड आरए, इतने टाइप के जेम पे बिड होते हैं। सबके प्रोसेस थोड़ा थोड़ा अलग है, वो सभी चीजों को हम लोग थोड़ा थोड़ा करके समझेंगे कि हर चीज में क्या डिफरेंस है और हमें बिड कैसे पहचानना है और उस बिड को हम किस तरीके से भर सकते हैं, फिल कर सकते हैं। इसी में हमारा डॉक्यूमेंट्स प्रिपरेशन का भी काम होगा। डॉक्यूमेंट्स के फॉर्मेट हम आपको बताएंगे कि हर एक टाइप के फॉर्मेट क्या होता है, क्या रहता है, टेंडर के टर्म्स वगैरह, ये सभी चीजें। उसके बाद बायर का लेक्चर, जिसमें डायरेक्ट परचेज, जिसकी लिमिट फिफ्टी थाउजेंड अभी हो गया, पहले पचास हजार था, अभी इसकी, सॉरी पहले ट्वेंटी फाइव थाउजेंड था, अब इसकी लिमिट बढ़ के फिफ्टी थाउजेंड हो गया। इसको हम लोग कैसे परचेज कर सकते हैं? एल वन परचेज, जिसको हम लोग कंपैरिजन भी बोलते हैं, है ना, इसकी लिमिट अभी पहले फाइव लाख थी, अब इसकी लिमिट बढ़ के टेन लाख हो गई। ये दोनों के केस में, प्रोडक्ट के केस में भी और सर्विसेज के केस में भी, दोनों के केस में। ऑल टाइप ऑफ बिड, सभी टाइप के बिड्स बनाना, जिसमें अभी हम लोग सिर्फ प्रोडक्ट एंड सर्विस बिड ही कवर पर, पर, कवर पर, पर पाएंगे, मतलब बिड पब्लिश करना, बायर के आईडी से बिड बनाना, प्रिपेयर करना। बाकी की बिड हम इसलिए हम आपको नहीं बता पाएंगे ऑनलाइन लाइव लेक्चर में, क्योंकि कस्टम बिड और कस्टम प्रोडक्ट, कस्टम सर्विसेज और बीओक्यू बिड, ये जो बिड बिड है, ये सभी बिड अभी बंद हो गया है स्टेट गवर्नमेंट के लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट में चालू है, इसलिए हम इसका बिड आपको बनाने का तरीका हम आपको अभी नहीं दिखा पाएंगे लाइव। पीएससी बिड आपको जरूर बताऊंगा किस तरीके से पीएससी बिड बनाते हैं और उसके रूल्स एंड रेगुलेशन क्या होता है। इनवॉइस अपलोड, जब आपको कोई ऑर्डर मिलेगा तो आप इनवॉइस कैसे जनरेट करेंगे, एंड सीआरएसी का प्रोसेस। सीआरएसी करने का काम बायर है, पर आप इनवॉइस बनाते वक्त क्या यूज करेंगे कि ऑटो सीआरसी जनरेट हो जाए।
और बायर का रजिस्ट्रेशन। बायर का रजिस्ट्रेशन क्या होता है? पुश बटन प्रोक्योरमेंट ज्यादातर हमें ये जरूरत यूज नहीं होता है, फिर भी हम लोग एक बेसिक डिस्कशन करेंगे। बायर का डैशबोर्ड, गवर्नमेंट का ईमेल आईडी क्रिएशन और कोई डाउट्स रहा, डाउट्स तो ऐसे हर डे पर डे के लेक्चर में ही हम लोग डाउट्स को कवर करते चलेंगे। तो ये अभी सेवन डेज का हम लोग कवर बताए हैं, पर सेवन डेज में जनरली कवर नहीं होता, बहुत टाइम पे आठ एट दिन का लेक्चर चला जाता है। तो ये हमारे सिलेबस में इतने सभी चीजें कवर होगा। बोलिए, कोई डाउट है किसी को कुछ पूछना है तो बताइए।
No sir, no sir.
ठीक है, हाँ बोलिए।
सर अ, सर जैसे मैं सेंट्रल गवर्नमेंट हूँ सेंट्रल गवर्नमेंट से बिलोंग करता हूँ। जैसे आपने बताया कि कस्टम बिड बीओ की बिड अभी बंद हो गई है।
हम्म हम्म
बट राइट now हाँ तो बट हमारे यहाँ अभी भी ये चल रहा है तो, तो एक मुझे हाँ तो हमें एक मतलब उसका एक अ, छोटा सा बता सकते हैं बता सके ना उसमें कि कैसे कस्टम बिड करना है।
हम्म स्टेट गवर्नमेंट, हाँ सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए चालू है ना सर। आप बताने के लिए हम तो बता सकते हैं, पर, पर मेरे पास कोई सेंट्रल गवर्नमेंट का क्रेडेंशियल नहीं है, और बिना सेंट्रल गवर्नमेंट के क्रेडेंशियल के हम बीट तैयार ही नहीं कर पाएंगे।
कि तो बट एक ऑफलाइन प्रोसेस जैसे पुराने आपके कोई लेक्चर्स होंगे सर उस
हाँ, उसके वीडियो आपको जरूर मैं प्रोवाइड कर दूंगा।
हाँ बस सर इतना भी होगा तो सर
ये मैं आप लोगों को
तो थैंक यू.
बोलिए सर, और किसी को? मैं आप लोगों को पहले ही बता देता हूँ, जिम पे बहुत सारे ट्रिक्स भी चलते हैं, तो मैं यहाँ पे कोई ट्रिक्स कवर नहीं करूंगा, पर अभी दो बैच से मैं कुछ ट्रिक्स कवर कर रहा हूँ। ट्रिक में क्या क्या कवर होगा वो मैं बता देता हूँ। डायरेक्ट परचेज का ट्रिक कवर करेंगे। डायरेक्ट परचेज में जो ट्रिक यूज होता है वो कवर करेंगे, जिसकी लिमिट फिफ्टी थाउजेंड तक है। इस पे हम लोग ट्रिक कवर करेंगे। और सर्विस का, सर्विस में L one and direct purchase दोनों में कवर करेंगे हम लोग ट्रिक। ये दोनों हम आपको यहां पे बताऊंगा। एल वन का प्रोडक्ट में एल वन नहीं बताऊंगा, उसके ट्रिक यूज नहीं बताऊंगा, ठीक है। थोड़े बहुत बीट्स के रहते हैं, बीट के भी कुछ हिंट्स जरूर दूंगा, पर यह भी पूरे डिटेल्स में बीट के ट्रिक्स के बारे में हम लोग डिस्कशन नहीं करेंगे।
उसका वीडियो मिल सकता है सर जो direct purchase with L one है?
नहीं, डायरेक्ट परचेज का तो आपको मैं बताऊंगा, जो मैं ट्रिक कवर करूंगा वो मैं आपको बता रहा हूं।
नहीं नहीं, I am talking of direct purchase with L one sir.
L one या डायरेक्ट परचेज, डायरेक्ट परचेज जिसकी लिमिट फिफ्टी थाउजेंड, एल वन जिसकी लिमिट टेन लाख।
टेन लाख वाला सर।
नहीं, वो सर्विस में कवर होगा, प्रोडक्ट में कवर नहीं होगा।
उसके लिए वीडियो अलग से मिल सकता है?
नहीं सर, वो अलग से कोर्स, उसके क्लासेस ही अलग हो गया है।
Hello sir.
Can we purchase that sir?
ठीक है, Sorry,
Can we purchase that class?
yes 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 पर अभी नहीं करना है। पहले जब तक आपको बेसिक चीजें क्लियर नहीं होगा तब तक आप उसके एडवांस पे जाएंगे तो आपके लिए दिक्कत है। और मैं एक चीज बता देता हूं, जब हम लोग यहाँ पे ट्रिक के बारे में बात करते हैं तो ट्रिक एक ऐसा चीज है कि ये जेम के लूपहोल्स है, ये आज भी बंद हो सकता है, कल भी बंद हो सकता है। हो सकता है कि हम लोग ट्रेनिंग ले रहे हैं, हम आपको बोल रहे हैं आज बताऊंगा, पर जब तक हम लोग ट्रेनिंग में पहुंचे तब तक शायद वो ट्रिक बंद हो जाए। तो यदि बंद हो गया तो बंद, तो जब तक चलेगा तब तक आप यूज कर सकते हैं। ठीक है,
ठीक है सर।
सर एक क्वेश्चन और है sir.
Sorry
sir direct purchase की लिमिट वन लाख हुई है मैं सुना है।
नहीं सर, फिफ्टी थाउजेंड है,
ओनली फिफ्टी थाउजेंड ही है।
Fifty thousand, yes sir.
Okay thank you sir.
ठीक है, तो ये हमारा पूरा कंटेंट एंड पूरे डिटेल्स अवेलेबल है। चलिए तो हम लोग फिर नेक्स्ट टॉपिक्स पे आगे चलते हैं, बात करेंगे एक एक करके, तो आपको थोड़ा थोड़ा करके समझ में आना चालू हो जाएगा। चलिए तो फिर सबसे पहले हम लोग यहीं पर आते हैं हमारे आगे। आपको नेक्स्ट ये भी बता देता हूँ, जैसे कि हमारे सपोर्ट सिस्टम चालू रहेंगे पर अर्जेंट बेसिस पे सपोर्ट नहीं रहेगा, थोड़ा टाइम हमें देना पड़ेगा। हमारे सपोर्ट के लिए नीचे आपको नंबर्स मिल जाएंगे हमारे टीम के, यहाँ पे नीचे आएंगे तो ये हमारे नंबर्स मिल जाएंगे। मेरा नाम आदित्य पंडित है, जो मैं अभी ट्रेनिंग आपके साथ ले रहा हूँ। मेरे बारे में थोड़ा यदि प्रोफाइल के डिटेल्स बात करेंगे तो मैं 2012 से गवर्नमेंट बॉडी के साथ हूँ, ठीक है। तो मैं 2012 से गवर्नमेंट बॉडी के साथ काम कर रहा हूँ और तब ई टेंडरिंग के बारे में हम लोग पहले पढ़ाते थे और 2013 से रेगुलर बेसिस पे हम लोग ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं। तब इतने आ, मतलब बड़े लेवल पे ट्रेनिंग नहीं प्रोवाइड करते थे, हम पर्सनल वन टू वन ही ट्रेनिंग देते थे। 2015 से हम लोगों ने ऐसा ट्रेनिंग चालू किया ऑफलाइन में ई प्रोक्योरमेंट का, जहाँ पे जैसे कि ई प्रोक्योरमेंट के जो पोर्टल है, और फिर 2017 में से हम लोगों ने जेम के लेक्चर देना चालू किया। अभी ये लेक्चर हमारा 253 बैच है। बाकी ये हमारे कुछ कंसर्न पर्सन है, ये हमारे जो कंसर्न पर्सन है ये अभी नहीं है, तो ये कभी भी आपको लगा तो यहाँ पे ये हम लोग नाम अभी निकाल देंगे, ये हमारे कंसर्न पर्सन में अभी नहीं है, हमारे टीम पे नहीं है, तो कभी ये भी आप नोट डाउन करके रख सकते हैं। कभी लगा कि यहाँ से आपको ये नंबर या यहाँ से कोई फोन आ रहा है तो वो हमारे लिए नहीं रहेगा, ये भी मैं आपको पहले बता रहा हूँ। बाकी ये हमारे सभी अभी अभी बाकी के टीम मेंबर सभी हमारे साथ अभी जुड़े हुए हैं।
ठीक है। और हमारे offline lecture Pune, Mumbai and Delhi, ये तीन जगह पे ऑफलाइन लेक्चर होता है और ऑफिस हमारा पल चौक पुणे में, यहाँ पर भी आपको कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह मिल जाएगा। चलिए तो फिर एक एक करके हम लोग फिर से सेम सिलेबस में आते हैं और एक एक चीज करके आपको थोड़ा थोड़ा हम लोग इंट्रोडक्शन देते हैं। सबसे पहला सेलर के रजिस्ट्रेशन के बारे में थोड़ा हम लोग अपडेट जानते हैं कि सेलर का रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कौन कौन कर सकता है, कौन कौन हमारे सेलर के रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सेलर के रजिस्ट्रेशन के लिए मैंडेटरी क्या क्या चीजें हैं जो हमें लगेगा ही लगेगा, मैंडेटरी पार्ट क्या क्या है। यदि हमारा कंपनी कोई प्रोप्राइटरशिप कंपनी को हम लोग लेके चलते हैं कि हमारी कंपनी प्रोप्राइटरशिप है, प्रोप्राइटरशिप मतलब सिंगल ओनर, जिसकी मैं ओनर एक ही है, प्रोप्राइटरशिप कंपनी है, तो हमारे लिए डॉक्यूमेंट्स क्या क्या मैंडेटरी हो जाएगा। PAN card, mobile number, email ID, ठीक है, PAN card, mobile number, email ID. मैं डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात कर रहा हूं, मैंडेटरी जो लगेगा ही लगेगा। Address, bank account, bank account company का, यदि आप खुद के नाम से बना रहे हैं तो सेविंग चलेगा। यदि आप अपना कंपनी का नाम, जैसे मेरा नाम आदित्य पंडित है और मेरे कंपनी का नाम Bhagat TECHNO है, तो जेम पे मैंने Bhagat TECHNO से रजिस्ट्रेशन किया तो मुझे एक करंट अकाउंट लगेगा Bhagat TECHNO के नाम से, पर मैंने जेम पे रजिस्ट्रेशन आदित्य पंडित से ही किया तो मेरा सेविंग अकाउंट भी चल जाएगा। तो ये बैंक अकाउंट, ये आपके लिए मैंडेटरी चीजें हैं, बस इतना ही चीजें मैंडेटरी है। यदि इतना सब आपके पास है, ये सभी चीजें यदि आपके पास है तो आप जेम पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और ये प्रोसेस को पूरा कंप्लीट करने में मुश्किल से 15 मिनट से ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप विद इन ए 15 मिनट्स आप ये पूरा का पूरा काम रजिस्ट्रेशन अपना कर सकते हो और आप जेम पे काम भी चालू कर सकते हैं। ये डिटेल्स आपको लगेगा मैंडेटरी है, ठीक है। ऑप्शनल की बात करते हैं कि आपको बाकी के और भी कुछ चीजें लगता है जो मैंडेटरी नहीं है, वो क्या क्या है। तो मैंडेटरी
सर इसमें जो एड्रेस आएगा, ये एड्रेस की बात कर रहे हैं, ये एड्रेस कौन सा रहेगा?
अभी यहाँ पे आ जाएगा, देखो क्लियर होगा। जीएसटी, उद्यम, पहले एमएसएमई था, अभी ये उद्यम हो गया, उद्यम स्टार्टअप इंडिया, ठीक है। और आईटीआर, जिसको हम लोग जेम पे टैक्स असेसमेंट बोलते हैं, ये जेम पे बोलते हैं। ये सब चीजें हैं जो जेम पे ऑप्शनल है, नहीं रहा तो भी चलेगा। जैसे कि हम लोग बैंक अकाउंट के बारे में बताया था, ऐसे ही जीएसटी। यदि आपके पास जीएसटी है तो जीएसटी में जो एड्रेस है वो एड्रेस डालेंगे। यदि आपके पास जीएसटी नहीं है तो आप अपना जो भी आपका कम्युनिकेशन पर तो मतलब वर्क ऑर्डर में जो आने वाले हैं चीजें हैं कि आपको जब कोई ऑर्डर मिलेगा तो उसमें एड्रेस क्या चाहिए, वो एड्रेस आप इनपुट करेंगे। बाद में आप एड्रेस अपना बदल भी सकते हैं, अपडेट भी कर सकते हैं। उद्यम, यदि आपको उद्यम रहा तो उद्यम के जो बेनिफिट है उद्यम के बेनिफिट मिलेंगे, उद्यम नहीं रहा तो आपके उद्यम के बेनिफिट नहीं मिलेगा।
सर एक बार
स्टार्टअप इंडिया, यदि स्टार्टअप इंडिया है तो स्टार्टअप इंडिया के बेनिफिट्स मिलेंगे, नहीं है तो नहीं मिलेगा।
हेलो।
फोर्थ है, सर अभी बीच में नहीं बोलेंगे प्लीज, आपको बोलने के लिए हम टाइम देंगे। फोर्थ है आईटीआर, जिसको हम लोग टैक्स असेसमेंट बोलते हैं, ये भी आपके लिए मैंडेटरी नहीं है। मैंडेटरी है ये, पर कब है? आप जो डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन डालेंगे, जब जेम पे आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपको यहाँ पे पूछा जाता है डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, मतलब कंपनी चालू होने का डेट। तो डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन से 24 मंथ, यहां से कितना 24 मंथ, 24 मंथ तक ये आपके लिए ऑप्शनल रहेगा। 24 मंथ के बाद ये मैंडेटरी होगा, फिर भी सबके लिए मैंडेटरी नहीं होगा। जैसे मैंने आपको बोला कि आपको ऑर्डर दो तरीके से मिल सकते हैं, जनरली तीन, जैसे कि direct purchase, L one purchase, bid और पीबीपी, जिसको पुश बटन प्रोक्योरमेंट बोलते हैं, है ना। 24 मंथ के बाद भी यदि आपने आईटीआर अपडेट नहीं किया तो ऐसा नहीं कि जेम पे आप काम करना बंद हो जाएगा, फिर भी जेम पे काम कर पाएंगे, पर आप सिर्फ ये दो चीजों पे काम कर पाएंगे, ठीक है। ये दो जो चीजें रहेगा 24 मंथ के बाद आईटीआर अपडेट नहीं किया तो, तो फिर आपके लिए ये चीजें बंद हो जाएगी। कौन सा? ये बीड का पार्ट, ये जो है इस पे आप अब काम नहीं कर पाएंगे 24 मंथ के बाद। 24 मंथ तक आप ये सभी चीजों में काम कर पाएंगे। ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन है, हम इसके डिटेल्स में नहीं जाते हैं, डिटेल्स में कल जब हम रजिस्ट्रेशन करेंगे तब इसके डिटेल्स में हम लोग बात करेंगे। फिर भी आपके कोई डाउट्स हैं तो आप पूछ सकते हैं, थोड़े डाउट्स मैं आपके क्लियर कर दूंगा। बोलिए सर।
कोई डाउट से किसी को कुछ पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं, अनम्यूट कीजिए और पूछ सकते हैं।
हाँ जी सर, एक क्वेश्चन था।
हाँ बोलिए।
सर हमने एक रजिस्ट्रेशन किया था जेम पे, तो उसमें क्या है कि हमने एमएसएमई या उद्यम का जो नंबर डाला था, तो उसका जो आईडी नंबर है वो अ, उद्यम का नंबर ही हो गया है।
हाँ हाँ बराबर है।
उसका चेंज कर सकते हैं क्या?
नहीं सर, आईडी चेंज नहीं होता।
अच्छा, ठीक है।
आईडी आप बदल नहीं सकते, आईडी नहीं बदल सकते, कंपनी का नाम बदल नहीं सकते, बाकी चीजें एडिटेबल होती है।
ये सर जो
डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन एक बार बदल सकते हो।
ओके।
ममता मैडम।
सर एक और है, जैसे कि अगर मैं अभी आज
सर वेट एक मिनट, जिसने हैंड रेज किया उनको पहले लेता हूँ। ममता मैडम। ठीक है अंकुर सर बोलिए।
करना ये फेंक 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 करते हैं। ये जैसे कट होता है जब फिर।
सर,
सॉरी अंकुर सर बोलिए।
हाँ जी, जैसे मैंने अभी जेम पे काम स्टार्ट करना है और मैं अपना जो आपने मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स बताए हैं, मैं अभी जीएसटी रजिस्टर नहीं करता हूँ।
हम्म। हम्म।
अभी मैंने जेम पे रजिस्ट्रेशन कर लिया जो विदाउट जीएसटी है और वर्क स्टार्ट कर दिया।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म।
आफ्टर वन ईयर और या जब भी मैं जीएसटी रजिस्टर करता हूँ तो मतलब सेम नाम से मेरा उसमें रजिस्टर हो जाएगा जीएसटी में, मतलब ट्रांस ट्रांसफर, या मेरे को वो जो जीएसटी होगा वो अलग सेपरेट ही रहेगा?
हम्म। नहीं, सेपरेट नहीं रहेगा सर। आप जब जेम पे रजिस्ट्रेशन करेंगे तब कंपनी का नाम आप जो नाम, नाम डालेंगे, मान लीजिए कंपनी का नाम आपने डाल दिया अभी अंकुर इंटरप्राइजेस, ठीक है, ये नाम से आपने जेम पे अपना कंपनी रजिस्टर कर दिया। तो जब आप जीएसटी रजिस्ट्रेशन करेंगे तो जीएसटी में भी आपको अंकुर इंटरप्राइजेस के नाम से ही जीएसटी बनाना पड़ेगा।
ओके।
बस बाद में आप जीएसटी अपना अपडेट कर लेंगे,
तो सेम फर्म को ही हम जीएसटी में रजिस्टर कराएँगे?
जीएसटी करेंगे, यस। यदि आपने अपना नाम से बनाया तो अपने नाम से ही जीएसटी बनाएँगे, ठीक है। तो आप अपडेट कर पाएँगे।
हाँ जी सर, मेरा भी क्वेश्चन था।
क्लियर है अंकुर सर?
जी सर।
ममता मैडम बोलिए।
अ, सर एक्चुअली हम ना जैम पे काम करते हैं, तो कई बार हम प्रोडक्ट लिस्टिंग करते हैं ना जिनकी, तो हम
हम्म। मैडम वेट, मैडम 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 आप बहुत आगे चल रहे हैं, इतना आगे नहीं। अभी फिलहाल हम लोग टॉपिक बाय टॉपिक बात कर रहे हैं, तो इस टॉपिक्स के रिगार्डिंग आपके हो तो फिर आप डिस्कशन कर सकते हैं। हम लोग आगे आएँगे सभी टॉपिक्स के ऊपर, है ना, तब आप उसके रिगार्डिंग डिस्कशन करें, नहीं तो फिर हमारा डिस्कशन ही चलता रहेगा।
जो लोग नए हैं उनको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, तो हमें सबको
हम्म।
हेलो सर।
ध्यान में रख के काम करना है। हाँ बोलिए अहमद।
हाँ, सर ये आपने जो ट्वेंटी फोर मंथ का जो दिया ना, बताया ना, उसके बारे में थोड़ा और एक बार बताएं।
हम्म हम्म हाँ सर, देखो डे टैक्स असेसमेंट जो आईटीआर है, आईटीआर कम से कम आपको एज ए जेम के रूल्स के अकॉर्डिंगली तीन साल का लगता है।
हाँ।
ऐसा जेम बोलता है कि तीन साल का आईटीआर अपडेट करो, पर एक साल का आईटीआर अपडेट करेंगे तो भी काम चल जाता है। तो आप जेम पे जब रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपसे पूछा जाता है डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। ये भी आपसे पूछा जाएगा कि आपका डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन कब है, मतलब कंपनी चालू होने का डेट। तो जो भी डेट डाला है आपने, वहां से ट्वेंटी फोर मंथ तक आप जेम पे सब कुछ काम कर पाएंगे, सब कुछ, डायरेक्ट परचेज भी और बीड भी, सब काम कर पाएंगे।
आगे हाँ।
ट्वेंटी फोर मंथ के बाद भी आईटीआर अपडेट नहीं किया तो फिर आपको डायरेक्ट परचेज और एल वन में सिर्फ काम कर पाएंगे, बीड और पीपीपी में काम नहीं कर पाएंगे।
पहले ट्वेंटी हाँ। फोर मंथ्स के बाद आईटीआर में ऐड करते रहना पड़ेगा जैसे जैसे अपडेट हो।
नहीं, एक साल का आप आईटीआर अपडेट कर देंगे तो बस हो जाएगा, फिर आप नहीं भी करेंगे तो भी।
ट्वेंटी फोर मंथ्स रहेगी।
हाँ
हेलो।
हाँ बोलिए सर, राजेश सर।
हाँ सर, ये पूछ रहा था इसकी रजिस्ट्रेशन फी क्या <clears throat> कुछ माफ रहेगी, एग्जेम्प्ट रहेगी या फिर पे करने?
नहीं, कोई भी कोई भी रजिस्ट्रेशन फीस नहीं है इसको, कोई भी चार्जेस नहीं है।
अच्छा।
जेम इसी इसीलिए बनाया गया है कि कोई भी आके हम लोग एंट्री कर सकते हैं, और इसीलिए डॉक्यूमेंट्स भी देखो इतने चीजें मांगा गया है कि कोई भी आ सकता है। बताओ इतने सारे डॉक्यूमेंट्स किसके पास नहीं है आज के डेट में? कोई ऐसा है जिसके पास ये नहीं है?
वो तो सब, लेकिन पहले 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 फाइव थाउजेंड लेते थे ना ये फी?
वो अलग चीज है सर, वो रजिस्ट्रेशन फीस नहीं है।
अच्छा। अच्छा।
उसको हम लोग कॉजन मनी बोलते हैं, इसको कॉजन मनी डिपॉजिट बोलते हैं, फीस नहीं बोलते।
ओके।
आप कभी भी सुनेंगे तो कॉजन मनी डिपॉजिट बोलते हैं।
अच्छा तो वो जी।
डिपॉजिट मतलब रिफंडेबल, ये रिफंडेबल अमाउंट है।
ओके।
फीस नॉन।
तो ये पे करना ही होता है सबने?
सर मेरी बातें क्लियर होने दो, नहीं तो फिर से इसके रिगार्डिंग डाउट्स पूछोगे आप।
जी। जी जी।
जब मैं बोल रहा हूं तो आपको पहले सुन लेना है, फिर आप पूछ सकते हैं।
Okay okay.
देखो डिपॉजिट बोलते हैं इसको, डिपॉजिट मतलब ये रिफंडेबल है, फीस हमेशा नॉन रिफंडेबल होता है।
ओके।
तो ये डिपॉजिट जरूर भरना पड़ता है। जब आप अपना अकाउंट क्लोज करेंगे तो ये पैसा आपको रिफंड कर दिया जाएगा, जिसका मिनिमम फाइव थाउजेंड है। यदि आपका टर्नओवर वन सीआर से कम रहा तो सर प्लीज यदि आप रखेंगे तो अच्छा रहेगा हमारे लिए।
उनाव बरसात लगे। उनाव बरसात लगे।
अहमद सर ये रिपीट ना करना पड़े हमें प्लीज।
ओके।
यदि आपका टर्नओवर वन करोड़ से नीचे है तो पांच हजार, नहीं तो फिर दस हजार लगता है यदि आपका टर्नओवर वन सीआर से लेके फाइव सीआर के बीच है,
ओके।
ठीक है, और पांच सीआर से ऊपर है तो पच्चीस हजार ये आपको देना पड़ता है।
ठीक है, ये आपको अलग अलग इसके रूल्स हैं।
ओके जी।
पच्चीस हजार यदि आपका टर्नओवर पांच करोड़ से ज्यादा है तो तो ये आपको कॉजल मनी जमा करना पड़ता है और ये रिफंडेबल है।
ओके।
इसमें भी छूट है। किसको छूट है?
जी जी।
यदि कोई कंपनी का ओनर लेडीज है, वो जिसको हम लोग ओमेनिया के नाम से जानते हैं ना, और यदि आप कास्ट से बिलोंग करते हो, एस सी एस टी हो, और साथ में उद्यम आपके पास होना चाहिए, प्लस उद्यम होना चाहिए, इसके साथ साथ उद्यम,
Okay. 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 ओके.
तो फिर आपको ये पैसा भी भरना नहीं पड़ता, आपको एग्जम्पशन मिलता है।
Okay sir. नहीं पड़ेगा। Okay okay okay, thank you, यही डाउट था मेरा।
बोलिए सर, किसी को कोई डाउट है और कुछ पूछना है?
सर ये आईटीआर में कोई मतलब कितना पैसे पेमेंट करना पड़ता है?
कुछ भी नहीं। आईटीआर में क्यों पेमेंट करना पड़ता है सर?
ओके।
आईटीआर में तो पेमेंट नहीं करना पड़ता कुछ भी।
Okay okay.
और कोई डाउट्स है रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग किसी को?
हाँ सर मेरा क्वेश्चन था।
हाँ बोलिए।
तो जैसे इसमें मिनिमम डॉक्यूमेंट्स है ना एक से लेके पांच तक, तो मतलब कोई भी इसमें अपना अकाउंट खोल सकता है, बेशक उसको बिजनेस हो या नहीं हो ना,
हम्म। हाँ हाँ हाँ, कोई भी खोल सकता है। यस सर, कोई भी खोल सकता है।
कोई भी नॉर्मल इंसान खोल सकता है और काम ले ले सकता है ना।
यस यस यस। ये इसलिए पहले हम लोग गवर्नमेंट सेक्टर में आने के लिए बहुत डरते थे। जेम को इसीलिए इतना इजी बनाया गया कि आप गवर्नमेंट में आने के लिए डरो ही मत। लाइसेंस चाहिए, लाइसेंस बनाने में तीन तीन छह छह एक एक साल चला जाता था। तो लोग गवर्नमेंट में आने के लिए डरते थे गवर्नमेंट सेक्टर में कि कैसे काम करें। इस चीज को इन लोगों ने, जेम ने बहुत ही इजी बना दिया। बोलिए, और किसी को सर कुछ भी डाउट्स रहा तो पूछते जाओ, ऐसा सोचो मत।
सर एक सर एक क्वेश्चन है सर।
हाँ बोलिए मिश्रा सर।
सर एक्चुअली क्या है, जैसे हम जब आईटीआर फिल करते हैं रजिस्ट्रेशन में,
हम्म।
तो मोस्टली है कि उसकी एंट्री जो होती है वो एक्सेप्ट नहीं करता है।
हाँ
तो उसके रिगार्डिंग थोड़ा मुझको बता दीजिए कि वहाँ कौन सी एंट्री करनी होगी।
देखो सर, वो तो हम लोग कल के क्लास में बताऊंगा प्रॉपर एंट्री क्या रहता है, पर मैं अभी आपको यहाँ पे एक चीज बता देता हूँ कि देखो यहाँ कोई भी चीजें अपलोड नहीं करना पड़ता, ना जीएसटी सर्टिफिकेट मांगता है, ना उद्यम सर्टिफिकेट मांगता है, ना स्टार्टअप, ना आईटीआर, ना आपका पैन कार्ड बोलता है कि पैन कार्ड का कॉपी अपलोड करो पीडीएफ, ना एड्रेस प्रूफ दो, ना बैंक अकाउंट दो।
Yes okay, thank you. Yes sir.
ये सब ऑनलाइन वेरिफिकेशन करता है। इसीलिए यहाँ यदि आपने कुछ भी, हर एक जेम का वेबसाइट, हर एक वेबसाइट के साथ ऑनलाइन लिंक है, आपने गलत डाला कि वो तुरंत बता देगा ये गलत है, तो आपको वहां का जो प्रॉपर एंट्री है वही डालना पड़ेगा। इसमें आईटीआर का भी एक पार्ट है, तो आईटीआर में प्रॉपर चीजें डालनी पड़ती है, जिसमें इसमें एक भी मिस्टेक हो गया तो आपका आईटीआर अपडेट नहीं होगा और आपको ये गलत बताना चालू करेगा। क्या डालना है, कैसे करना है, ये सब हम लोग कल के लेक्चर से जानना चालू करेंगे।
Thank you sir.
सर ये जो उद्यम सर्टिफिकेट है स्टार्टअप इंडिया, ये कैसे मतलब ले सकते हैं?
सर देखो यहाँ पे हम फिर से वो भी वो भी है, चलो ये अच्छा हुआ अभी आप बोल दिए। अ, हम लोग यहाँ पे इसके बारे में कोई जो लाइसेंस है, लाइसेंस के बारे में हम लोग कोई भी या डॉक्यूमेंट्स है उसके बारे में हम लोग कोई भी यहाँ पे डिस्कशन नहीं करेंगे। जैसे कि जीएसटी कैसे बनता है, उद्यम कैसे बनता है, स्टार्टअप कैसे बनता है, या आईटीआर का रिटर्न फाइल कैसे करते हैं, आगे जाके फूड लाइसेंस है, एलआईएन है, ईपीएफ है, ईएसआईसी है, जो भी चीजों में पसारा लाइसेंस है, ऐसी जो भी चीजें लगती है, ड्रग लाइसेंस है यदि मेडिसिन में काम करते हो, तो ये सब चीजों के बारे में हम लोग यहाँ पे कोई डिस्कशन नहीं करेंगे। इसके लिए आपको कोई कंसल्टेंट वगैरह देखना पड़ेगा और उनसे आपको जानना पड़ेगा। हाँ, आपको यदि चाहिए, जो मुझे इसमें से कोई हेल्प चाहिए, तो मैं आपको डेफिनेटली, जैसे हमारे क्लास में अभी आप लोग ही यहाँ पे थर्टी टू स्टूडेंट के लगभग हो, तो चाहे तो आप अपना कंसर्न ग्रुप में डाल सकते हो अपने ही चैट बॉक्स में, तो आपको कोई ना कोई पर्सन मिल जाएगा जो आपके उसके जो भी चार्जेस होंगे या रिजनेबल फीस होंगे वो उनसे दे के आप उनसे बनवा सकते हो और उनकी जिम्मेदारी मैं लूंगा, ये मैं आपको बता सकता हूँ।
Okay sir.
बोलिए सर, और कोई डाउट है किसी को?
बीड और पीबीपी के बारे में बताइए सर।
नहीं बताया हूँ, अभी मैं रजिस्ट्रेशन में हूँ, सिर्फ ओनली रजिस्ट्रेशन के बारे में बात कर रहा हूँ।
जी सर।
सर मैंने हेलो सर।
क्लियर हो गया? हाँ बोलिए।
सर मैंने रजिस्ट्रेशन तो किया है लेकिन अ, मैंने जीएसटी भी मेरा था तो मैंने ऐसे ही जीएसटी भी कर लिया, लेकिन अभी पहले जीएसटी नहीं ऐड हुआ था फिर भी नाइन्टी परसेंट बता रहा था, तो जीएसटी जैसे कि ऐड कर दिया तो हंड्रेड परसेंट था, फिर अभी टी ए एन बोल के लिखा लिखा हुआ आ रहा है, फिर नाइन्टी परसेंट प्रोफाइल हो रहा है सर।
हम्म। टी एन मैंडेटरी नहीं है, टैक्स डिडक्शन बोलते हैं टीडीएस, तो वो मैंडेटरी नहीं, वो ऑप्शनल चीजें हैं, तो वो आप उसके वजह से नहीं बता रहा है।
जी सर।
आ, कल के लेक्चर में आपको पता चल जाएगा आपका प्रोफाइल हंड्रेड परसेंट क्यों नहीं बता रहा है, आपने गलती कहाँ किया है। मैं भी आप लोगों को फिर भी मैं आपको जो लोग जिम पे थोड़े बहुत काम किए हैं उनको मैं बता देता हूँ। अभी एक नया अपडेट आया है आ, पिछले मुश्किल से फोर टू फाइव डेज में, उद्यम को लेके। उद्यम अपडेट आपको री अपडेट करना पड़ रहा है, तो उद्यम में एमएससी में जाओ और उद्यम को री अपडेट करो। यदि अपडेट नहीं हो रहा है तो एडिशनल डिटेल्स बोल के आपको एक ऑप्शन मिलेगा, एडिशनल डिटेल्स में जाके उद्यम को नो कर दो, तो आपका प्रोफाइल कंप्लीट हो जाएगा। यदि प्रॉब्लम ये है तो, अलग प्रॉब्लम है तो ये कंप्लीट नहीं होगा, तो हम लोग बाद में डिस्कशन करेंगे। फिलहाल ये चेक करके आप देख सकते हो, ये अभी नया अपडेट है।
तो सर मेरा एक और क्वेश्चन था, पूछ लो अभी।
हाँ वो इसके रिगार्डिंग होना चाहिए, रजिस्ट्रेशन से।
हाँ इसी के रिगार्डिंग है। हाँ जैसे अभी आप आपने लिखा ना वुमन एस सी एस टी, तो इसमें कुछ इनको कोई गवर्नमेंट वालों को कंपल्शन है कि आपने मींस वुमन या एस सी एस टी से आपने इतने प्रोडक्ट आपने लेने ले लेने हैं, कुछ ऐसा कंपल्शन है वैसे?
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ हाँ है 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 सर। एस सी एस टी का शायद सेवन परसेंट है, वोमेन का शायद फाइव परसेंट है।
और उन, उनको कंपल्शन है ना तो?
कंपल्सन है हाँ, सेंट्रल गवर्नमेंट के, स्टेट गवर्नमेंट में नहीं है।
ठीक।
है स्टेट गवर्नमेंट के लिए, पर वो रूल्स ज्यादातर फॉलो नहीं होते, सेंट्रल गवर्नमेंट में फॉलो जरूर होते हैं।
हाँ जी हाँ जी, ठीक है सर।
इसके जीआर भी है, जीएफआर भी आप पढ़ सकते हो, यदि आप गूगल पे सर्च करेंगे जीएफआर ओमनिया को
सर एल वन क्या होता है सर?
सॉरी,
तो, तो स्टेट में स्टेट में ये मतलब रूल्स नहीं फॉलो करते हैं या फिर रूल है वैसे स्टेट में ये वाला वो- इस इसके
रूल तो है, जीएफआर तो सबके लिए होता है ना। जीएफआर हम लोग यूज करेंगे, गवर्नमेंट फाइनेंस रेगुलेशन, जो सबके लिए होता है, पर बहुत जगह पे ऐसे फॉलो नहीं किया जाता है, पर है रूल,
ठीक है कल सबके लिए। हाँ जी, रूल है ना सर, ठीक है सर।
रूल है, रूल तो है।
सर एल वन क्या होता है सर?
आगे बात करते हैं, फिलहाल हम लोग रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग डिस्कशन कर रहे हैं, तो रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग कोई डाउट्स है तो बताओ।
Okay sir.
Sir
हम्म
hello sir,
बोलिए सर।
जो अभी ये एस सी एस टी का जो ये सिस्टम है सर्विस में भी अ, लागू है?
सभी में, प्रोडक्ट सर्विसेज सभी में, सर्विस में भी, यस, वर्क में भी, इसमें जेम में वर्क नहीं है, आ, वर्क में भी लागू है।
सर्विस में भी है, में भी लागू है सर्विस।
हम्म यदि आप कभी वेबसाइट खोलेंगे, यदि यही रूल्स आपको देखना है बता देता हूँ। चलो मैं ड्राइंग को इरेज कर रहा हूँ, I R E P S के वेबसाइट में, तो आपको यहाँ पे लिखा हुआ वाला भी मिल जाएगा शायद। I R P S में, यदि आप I R P S के रेलवे का वेबसाइट है ये, इसमें ये रूल्स मैंने देखे थे कहीं पर, अभी याद नहीं है, बट मैंने यहाँ पे इस वेबसाइट में ये रूल्स देखा भी था कि इसमें नोटिस आया था किसको कितना रिजर्व्ड है, ये लिखा भी था इसमें। अब ये वेबसाइट थोड़ा बदल दिया गया है, इसलिए इसके रूल्स में अपडेट्स वगैरह नहीं देखना पड़ेगा, पर इस वेबसाइट में कहीं पर मैंने इसको लिखा भी मिला था कि ये रिजर्व्ड हम लोग देते हैं। ये इंडियन रेलवे का वेबसाइट है।
GEM PORTAL से रिलेटेड जो रूल्स है, कंडीशंस है, उसका अलग से जीआर आता है क्या क्या?
नहीं, वही जीएफआर फॉलो होता है जो कॉमन जीएफआर है, अलग से नहीं है।
हाँ, कॉमन है।
अलग से जो जो रूल्स है वो मैं आपको बता दूंगा, वो जेम पे कहाँ पे है, वो जेम आप पढ़ सकते हैं, वो 54 पेजेस का है, वो अलग से कुछ जीएफआर है जिसको हम लोग बाद में डिस्कशन करेंगे, मतलब अभी साथ में आज के लेक्चर में ही हम लोग बहुत चीजें कवर भी करेंगे।
बोलिए सर, और कोई डाउट्स है रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग?
सर रजिस्ट्रेशन करते टाइम हम लोग अ, जो जीएसटी अपलोड करते हैं तो अगर जीएसटी अपलोड नहीं किया तो जब इनवॉइस कब जनरेट होगा जब ऑर्डर डालेंगे तब तो उसमें जीएसटी का अ, कुछ इंक्लूड रहता है क्या?
जीएसटी तो सब में इंक्लूड ही रहता है, पर जीएसटी आपका जीरो परसेंट होगा।
ओके।
ठीक है, तो पहला हम लोगों ने देख लिया, साथ में हम लोगों ने तीनों टॉपिक्स कवर कर लिए, है ना, माई अकाउंट तक। ये जो टॉपिक्स थे ये हम लोगों ने कवर किया। अभी इसके बारे में हम लोगों का पूरा डिस्कशन हो गया। चलिए आते हैं फिर पेयर। ये पेयर क्या होता है थोड़ा इसको जानते हैं। तो पेयर जानने से पहले मुझे सबसे पहले हमें जेम के बारे में, जेम के मार्केट के बारे में जानना पड़ेगा। तो ये है जेम का मार्केट। जैसे अमेजन वगैरह में कुछ सर्च करते हो, चलो मैं अमेजन का वेबसाइट लेता हूँ या फ्लिपकार्ट जैसे वेबसाइट इसलिए लेता हूँ कि आपको समझ में आए। आपको यदि यहाँ पे सर्च करना है कुछ तो कैसे सर्च करते हो? जैसे मुझे लेना है लैपटॉप, तो मैंने कैसे सर्च करूंगा, लैपटॉप बोल के सर्च कर दूंगा। तो मुझे यहाँ पे देखो लैपटॉप दिखाना चालू हो गया। क्या आया, ये एसर के लैपटॉप से, इसके नाम आ गया, इसका प्राइस कितना है, एमआरपी कितना है, और ये कितना परसेंट हमें डिस्काउंट में दे रहा है। यदि हम इसको ओपन करते हैं तो इसके बारे में और भी डिटेल्स में आ जाता है, और भी इसके स्पेसिफिकेशन वगैरह मुझे डिटेल्स में मिलते हैं कि क्या-क्या चीजें हैं हमारे पास, है ना। ये हमारा पूरा डिटेल्स अवेलेबल करवा के दे देता है। ये सब चीजें हमें यहाँ पे बता देता है। सेम चीजें आपको जेम भी देता है, पर थोड़े उनके फीचर्स अलग है क्योंकि गवर्नमेंट का वेबसाइट है। देखो अमेजन और फ्लिपकार्ट भी दोनों एक जैसा नहीं है, तो फिर आप उसको जेम को पूरी तरीके से इसको बोल नहीं सकते कि ऐसा ही होना चाहिए। और जेम का वेबसाइट बना हुआ है, वो हमारे हिसाब से अपडेट भी नहीं होगा, तो हमें उसके रूल्स एंड रेगुलेशन और उसको समझना बहुत जरूरी है। अहमद सर, ये मैं आपको सेकंड वार्निंग दे रहा हूँ, प्लीज आप म्यूट रखेंगे, आपके बैकग्राउंड में काफी नॉइज है, मुझे दोबारा ये रिपीट ना करना पड़े, आपकी वजह से क्लास में डिस्टर्ब नहीं चाहिए मुझे, ठीक है। तो सेम चीजें आपको यहाँ पर मिलता है। तो मैं यहाँ पर भी लैपटॉप सर्च करता हूँ, पर यहाँ थोड़ा अलग तरीके से खुलेगा, अमेजन की तरह यहाँ डायरेक्ट नहीं खुल जाएगा। देखो जैसे लैपटॉप डाला, यहाँ पे आपको क्या बोला, कैटेगरी रिजल्ट फॉर, ये आपको कैटेगरी बोला, मतलब लैपटॉप के रिलेवेंट जो कैटेगरी है वो आपको पहले डिस्प्ले करवाया। अब आपको ये पता करना पड़ेगा कि लैपटॉप किसके अंडर आता है।
ये आपको जेम में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, तो ये आप लोग काम करते करते ये यूज टू हो जाएंगे, इतना भी सोचने वाली बात नहीं है। जेम पे टोटल बारह हजार कैटेगरी है। अब ये बोल दूंगा तो आप लोगों को थोड़ा डर हो जाएगा, यार बारह हजार कैटेगरी है तो मेरा कैटेगरी कैसे मिलेगा। देखो बारह हजार कैटेगरी जरूर है, पर क्या आप बारह हजार कैटेगरी में काम करते हो? कोई भी नहीं करता। मुश्किल से आप यदि काम भी करेंगे तो बहुत हो गया फिफ्टी कैटेगरी। फिफ्टी कैटेगरीज के ऊपर आप काम नहीं करोगे, पचास साठ सौ इससे ज्यादा नहीं। तो जैसे जैसे काम करोगे उसकी याद हो जाएगा आपको, अच्छा इसके अंदर ये आता है। तो थोड़ा टाइम जरूर लगेगा, पर धीरे धीरे आपको ये याद हो जाएगा। जेम पे, अमेजन पे भी कैटेगरी, ऐसा नहीं कि अमेजन पे कैटेगरी नहीं है। यदि आप यहाँ पे ऑल पे क्लिक करेंगे तो देखो यहाँ पर भी कैटेगरी है, बुक्स के कैटेगरी है, ब्यूटी प्रोडक्ट्स के है, बेबी के कैटेगरीज है, ये जेम के अमेजन की कैटेगरीज है। इलेक्ट्रॉनिक्स के कैटेगरी अलग बनाया है, हाँ ये कम कैटेगरी बनाया है और यहाँ पे उसने ज्यादा कैटेगरी बनाया है। डिफरेंस इतना ही है, पर कैटेगरी हर जगह पे अवेलेबल है। तो सबसे पहले आपको तो आपको जो भी नाम दिखता है वो नाम से आपको सर्च करना है। पहले आपको आपके रिलेवेंट कैटेगरी मिलेगा। कैटेगरी कैसा मिलेगा? जैसे कि हमें लैपटॉप मिला तो लैपटॉप हमें लगा कि चलो ये वाला है क्या, तो हम इस कैटेगरी को ओपन कर लिए। क्या आपको लग रहा है ये प्रोडक्ट आपका है लैपटॉप का? यदि आपको लग रहा है तो ये परफेक्ट है, पर मुझे लग रहा है थोड़ा अलग है ये प्रोडक्ट, तो ये कैटेगरी हमारा परफेक्ट नहीं है। तो यहाँ पे और एक लैपटॉप की कैटेगरीज है, क्या ये है? तो ये भी नहीं लग रहा है मुझे। तो फिर लैपटॉप कैडी ये वाला है क्या? ये भी नहीं है। तो ऐसे हम लोग खोल ओपन करके करके देख सकते हैं कि कौन सा कैटेगरी हमारा है। यहाँ पे एक है लैपटॉप नोटबुक बोल के, तो ये कैटेगरी हम लोग चेक करते हैं। हाँ, ये हमें एकदम परफेक्ट लैपटॉप जैसा ही दिखने को मिल गया। तो ये हमारा कैटेगरी हम लोगों ने फाइंड आउट किया। तो जेम को इस कैटेगरी को क्या बोलते हैं? लैपटॉप नोटबुक। ये हमारा कैटेगरी का नाम। तो ऐसे आपको कैटेगरी फाइंड आउट करना पड़ेगा और उस कैटेगरी के अंदर प्रोडक्ट होंगे। जैसे यहाँ प्रोडक्ट है, अब अमेजन की तरह, जैसे ये एक लाख तेरह हजार का है जो आपको अभी फिलहाल टेन थाउजेंड में अवेलेबल है। ये नाइन्टी वन परसेंट ऑफ के साथ आपको मिल रहा है। ये one lakh twenty one thousand का लैपटॉप है जिसकी स्पेसिफिकेशन आई सेवन है, फोर्टीन इंच का, ये भी आपको टेन थाउजेंड में मिल रहा है। तो ऐसे आपको लैपटॉप नजर आना चालू हो जाता है। देखो, ठीक है, ये आपको कंपनी वगैरह भी यहाँ पे डिस्प्ले जैसा था वैसा ही आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाता है।
तो ये आपको कैटेगरीज है। तो सबसे पहले आपको कैटेगरी और प्रोडक्ट के बारे में जानना है। कैटेगरी कैसे होते हैं, ऐसे आपकी भी कोई रिलेवेंट कैटेगरी होगा तो आप मुझे चैट बॉक्स में डाल दो, मैं आपकी भी कैटेगरी एक दो फाइंड आउट करके दिखाता हूँ। और भी एक चीज बता देता हूँ, यहाँ पे एक चीज, बहुत सारे प्रोडक्ट्स ऐसे हैं, देखो बारह हजार कैटेगरी है, फिर भी हर चीज जेम पे अवेलेबल नहीं है। क्या अमेजन पे हर चीज अवेलेबल है? जो मुझे लगता है अमेजन पे सभी कुछ अवेलेबल है क्या? मैं भी नहीं। जैसे मुझे कार परचेज करना है तो क्या कार जेम पे अवेलेबल है? ये सब टॉयज है, कार नहीं है। तो देखो जेम पे कार नहीं है। मुझे बाइक लेना है, क्या है? नहीं है। तो अमेजन जैसे फ्लिपकार्ट, ये तो मैंने थोड़े बहुत बोले, मतलब जो मैं वेल नोन हूँ, ऐसे बहुत सारी चीजें होंगे जो नहीं है जेम पे, ये अमेजन पे नहीं है। तो अमेजन तो इतना पुराना है, प्राइवेट है, फिर भी नहीं है। तो हम फिर हम लोग कैसे उम्मीद करेंगे कि हमें हमें जेम पे हर चीज अवेलेबल हो जाए? तो यहाँ पर भी बहुत ऐसी चीजें होंगे जो अवेलेबल नहीं है। अवेलेबल पर मैक्सिमम प्रोडक्ट अवेलेबल है। प्रोडक्ट अवेलेबल किस अकॉर्डिंगली होता है? जो बायर को रिक्वायरमेंट है, जो चीजें बायर को रिक्वायरमेंट ज्यादा लगता है, हमेशा बायर को जरूरत है, वो चीजें जेम पे अवेलेबल है। जो बायर को कम लगता है वो चीजें जेम पे आपको अवेलेबल नहीं होगा। पर धीरे धीरे चीजें, यदि आपको लग रहा है कि ये प्रोडक्ट का डिमांड बढ़ रहा है, तो जेम ऑटोमेटिकली वो कैटेगरी को क्रिएट करता हुआ भी चला जाता है। जैसे पिछले साल एक साल के अंदर अप्रोक्सीमेटली 2000 से ज्यादा कैटेगरी तैयार हुए, विद इन ए ईयर 2000 कैटेगरी बढ़ गए। पहले नौ हजार, पिछले साल 9500 के लगभग कैटेगरी था, अभी 12000 क्रॉस कर गए हम कैटेगरीज में। तो कैटेगरीज नए भी आते हैं, कुछ कैटेगरीज बंद भी होते हैं, कुछ के डिमांड कम हो गए, नहीं अभी उसके डिमांड नहीं आ रहा है, तो जेम उस कैटेगरी को बंद भी करता है। बहुत सारे कैटेगरीज बंद भी हो गए, कुछ चीजों के प्रॉब्लम के वजह से भी कैटेगरीज बंद होते हैं, जैसे कि मेडिसिन। पहले मेडिसिन के कैटेगरी थे, अब मेडिसिन के कोई भी कैटेगरी नहीं है दवाई के, जैसे पैरासीटामोल वगैरह, वो कैटेगरी जेम ने बंद कर दी है। बंद करने का वजह यह है कि उसको ड्रग लाइसेंस, और वो एक बहुत ही मतलब क्या, आ, क्या बोलता हूँ, जैसे कोई भी सेल नहीं करना चाहिए, इसके वजह से उसको बंद कर दिया गया। और धीरे धीरे उस अभी फिर से मेडिसिन के कैटेगरी आएंगे, पर कुछ रूल्स बदल के आएंगे जो अभी आगे आने वाले होंगे। तो ऐसे भी चीजें आपको देखने को यहाँ पे मिलेगा। ममता मैडम बोलिए।
ठीक है, तो फिर हम लोग एलईडी बल्ब जैसे कि सर ने डाला है शिव शक्ति, तो मैं एलईडी बल्ब बोल के डालता हूँ एंड इसको सर्च कर दिया, जैसे आपने डाला सेम मैं सर्च करता हूँ। देखो टी बल्ब बोल के एक है, तो पहले ये देख लेते हैं क्या ये कैटेगरीज है। ये है पर थोड़ा अलग है, टी बल्ब है, ये टी शेप का है, एलईडी का ही बल्ब है पर ये थोड़ा अलग है। एलईडी बटन, ये ट्यूबलाइट जो है वो भी नहीं है, देखो है ना, थोड़े अलग कैटेगरीज नजर आ रहे हैं। एलईडी बल्ब विथ बैटरी, ये एक कैटेगरी देखो अवेलेबल है, मतलब बैटरीज वाले के साथ, विथ बैटरी के साथ दे रहा है। ये एलईडी बल्ब है पर विथ बैटरीज है। और कुछ लग रहा है कि कैटेगरीज, और मुझे तो ऐसा कैटेगरीज नजर नहीं आ रहा है। ये देखो एलईडी लुमिनर, ये एक कैटेगरी दिख रहा है। हाँ ये भी है पर ये भी थोड़े अलग टाइप के, वो ऐसा बल्ब वाला नहीं है। ये स्ट्रीट लाइट के कैटेगरीज है तो ये तो नहीं है बल्ब। चलो एलईडी छोड़ दिया तो मैं बल्ब बोल के एक बार सर्च करके देख लेता हूँ, क्या बल्ब बोल के कुछ है कैटेगरीज? नहीं है। तो जनरली मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके रिलेवेंट जो कैटेगरीज थे वो यही है, इतना ही है, बाकी की कैटेगरीज जेम पे नहीं है, तो उसके रिलेवेंट होके ही आपको काम यूज में करना पड़ेगा। किसका था? शिव शक्ति पाटिल। नेक्स्ट जैसे कि है, ये क्या है? दीप्ति मैडम का, दीप्ति सेनापति। अब ये प्रोडक्ट हमें भी नहीं पता, देखो क्या है प्रोडक्ट, पहले गूगल में सर्च कर लेते हैं। पेस्टिसाइड्स है, ओके पेस्टिसाइड्स। अब पेस्टिसाइड्स को हम लोग जेम पे पेस्टिसाइड बोल के ही आएगा क्या, वो देख लेते हैं। हाँ तो पेस्टिसाइड बोल के भी कुछ कैटेगरीज है। देखो ये एक है सोडियम के साथ, क्या ये आपका कैटेगरी है पेस्टिसाइड्स में? उसके बाद पावर स्प्रे, जैसे कि स्प्रे का हमें पिक्चर दिख रहा था, तो यहाँ पे आपको ये इंस्ट्रूमेंट मिलते हैं, है ना। तो इसके रिगार्डिंग देखो यहाँ पे और भी कैटेगरीज है, तो आप इस तरीके से देख सकते हो। तो आपको ऐसे रिलेवेंट चीजें मिलना चालू हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आप लोग, जैसे आप लोग नाम डाल रहे हैं ऐसे ही आप सर्च कर सकते हैं, नहीं तो भी गूगल में थोड़ा सर्च कर लीजिए और फिर आप उसको यहाँ डाल सकते हो। वाकी टॉकी और एक है देखो महेश सर का, तो उनका भी देख लेते हैं। Walkie talkie digital hand receiver, देखो इसके नाम थोड़े अलग हो सकते हैं कुछ। देखो ये वाकी टॉकी है पर इसके नाम क्या है जेम पे? Digital handed transmission set.
हैंडहेल्ड रेडियो ऐसा बोलते हैं। तो आपको धीरे धीरे कैटेगरी के बारे में पता करना पड़ेगा। क्लियर है? कोई डाउट से किसी को कैटेगरी के बारे में?
सर let us suppose अगर अ, किसी प्रोडक्ट का मींस कि वो मतलब मेरा कोई प्रोडक्ट है अपना, मैं उसको जेम पे मतलब रजिस्टर कराना चाहता हूँ, कैटेगरी बनाना चाहता हूँ ताकि उसमें जो अभी एट परसेंट मतलब अवेलेबल नहीं है, तो कैसे मतलब कैटेगराइज इसमें किया जाए?
हम्म। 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 सर वो तो आपके अकॉर्डिंगली नहीं चलेगा, मैंने आपको ये चीजें आपको पहले भी बताया।
ओके।
देखो अभी एग्जाम्पल के लिए हम लोग फिर से अमेजन पे ही जाते हैं। आपका प्रोडक्ट अमेजन पे अवेलेबल नहीं है, क्या आप उस प्रोडक्ट को अमेजन पे सेल कर सकते हो? यदि वो कैटेगरी जेम पे अवेलेबल, अमेजन पे अवेलेबल नहीं है तो अमेजन वाला भी वहाँ पे एंट्री नहीं करेगा। कोई भी कैटेगरीज आता है और जाता कब है? बायर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से। यदि बायर को रिक्वायरमेंट है तो धीरे धीरे ऑटोमेटिकली जेम उसके ऊपर काम करता है और वो अपडेट हो जाता है। आपका यूनिक प्रोडक्ट है या ज्यादा डिमांड में नहीं है, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि ज्यादा डिमांड में नहीं होना चाहिए। आपको लगता है कि आपका डिमांड ज्यादा है, पर यहाँ पे ओवरऑल देखा जाता है कि ओवरऑल डिमांड उसका कैसा है पूरे ऑल ओवर इंडिया में, उसके बेस पे ये डिसाइडेड होता है। और उसको लगता है कि धीरे धीरे हाँ ये चीजें आ रही है जेम पे, तो जेम ऑटोमेटिकली उसका कैटेगरी क्रिएट करना चालू कर देता है। तो वही चीजें आएँगी जो जेम के मार्केट में कैटेगरी अवेलेबल है। फिर भी बहुत कैटेगरी है, बारह हजार कैटेगरी भी कम नहीं है, पर अप्रोक्सीमेटली, इसलिए बोला कि अप्रोक्सीमेटली मैक्सिमम कैटेगरी जेम पे अवेलेबल है, और जो कैटेगरी अवेलेबल है हम उसी में काम कर सकते हैं।
सर।
हाँ बोलिए।
आ, सर जैसे ये तो आप बता रहे हैं कि आप प्रोडक्ट सर्च करना है, आपको पहले मार्केट में जाके सर्च करना है।
हाँ हाँ।
अगर कोई प्रोडक्ट जैसे किसी को अपलोड करना है इसमें, तो पहले उसको कैटेगरी सर्च करनी होगी कि कौन कौन सी, उसके बाद ही मतलब कोई भी अपना प्रोडक्ट उस पर्टिकुलर कैटेगरी में अपलोड करेगा।
पहले कैटेगरी बराबर है, पहले जब तक कैटेगरी पता नहीं होगा तब तक अपलोड नहीं कर सकते, पहले कैटेगरी पता करना पड़ेगा, इसीलिए तो पहले कैटेगरी के बारे में बता रहा हूँ।
Okay. Okay, thank you sir.
पहले आपका जो भी प्रोडक्ट है उसका कैटेगरी पहले पता होना चाहिए जेम पे, जो आपका प्रोडक्ट किस कैटेगरी से बिलोंग करता है। बोलिए, और डाउट्स है?
हेलो
हाँ मिश्रा सर बोलिए।
सर, एक्चुअली सर ये क्यू टू क्यू थ्री इसके रिगार्डिंग अभी बताएँगे सर क्या?
मैं बताऊँगा तो सभी धीरे धीरे।
ओके ओके ठीक।
क्लियर है कैटेगरी?
सर सर्विस किस कैटेगरी में आता है सर?
सर्विस का अलग कैटेगरी है, मैं बताऊँगा सर अभी। प्रोडक्ट का खत्म होता है ना तो फिर मैं सर्विस के बारे में बताऊँगा।
ठीक है, तो इसको पहले कैटेगरी बोलते हैं और इस तरीके से हम लोग कैटेगरी अपना अपना फाइंड आउट करेंगे। एक बार कैटेगरी फाइंड आउट हो गया तो फिर हम लोग उसके ऊपर आगे हम लोग काम कर सकते हैं।
Hello sir.
अब कैसे काम करेंगे, कैटेगरी हमें पता चल गया कि हमें कैटेगरी कैसे ढूंढना है। कैटेगरी ढूंढ लिए तो फिर हम नेक्स्ट स्टेप क्या है, देखो नेक्स्ट स्टेप है हमारा, मैंने आपको बोला कि पेयर करना। तो सबसे पहला पेयर करने से पहले हमें थोड़ा और कैटेगरी के बारे में जानना पड़ेगा। जैसे हर एक कैटेगरी के सामने क्या लिखा हुआ है, किसी के सामने Q2 लिखा है, किसी के सामने Q3 लिखा हुआ है, लिखा है ना। ऐसे हर एक कैटेगरी, जो भी कैटेगरी आप यहाँ पे जेम पे सर्च करोगे, कोई भी चेयर कैटेगरी, जैसे किसी ने चेयर डाला था तो चेयर बोल के सर्च कर देंगे, तो देखो चेयर में भी Q3 डाला हुआ है, Q2 भी है, Q3, Q3 ही आपको Q2 और Q3 दिख रहे हैं, पर यहाँ पे आपको बहुत सारे Q1 भी दिखेंगे। जैसे पेन बोल के सर्च करता हूँ, देखो पेन में आपको Q4 भी मिला, Q2 भी मिला, Q3 भी मिला, Q1 भी मिला। तो देखो इसमें हर एक कैटेगरीज अलग अलग है, उसके नाम अलग है, तो चीजें भी थोड़े थोड़े डिफरेंस बने रहेंगे। तो हर एक कैटेगरी में इसका मतलब मुझे समझना है। ये we to we three के मतलब पे मत जाओ, ये कैटेगरी अपडेट हो गया इसलिए इसको we to we three हो गया है। इससे हमारा कोई उतना ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है, मतलब उस कैटेगरी में कुछ अपडेशन हुए हैं जो पहले नहीं था, अब उसमें कुछ कैटेगरी में कुछ अपडेट हो गए, इसलिए इसको चेंज हो गया कैटेगरी। उसके लिए वर्जन टू वर्जन थ्री होते हैं। पर आपको Q4 Q2 इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि इससे ही रिलेवेंट है पूरा जेम का टॉपिक्स। तो सबसे पहला Q1, जो Q1 कैटेगरी में बिलोंग करता है। यदि किसी भी कैटेगरी के सामने Q1 लिखा हुआ हुआ तो क्या समझेंगे हम लोग, वो प्रोडक्ट सिर्फ OEM ही बेच सकता है। OEM मतलब कौन? ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर, जो प्रोडक्शन करता है, जिनका प्रोडक्ट है वही सेल कर पाएगा, हम खरीद के बेच नहीं सकते। जैसे यहाँ पे एक है Q1 कैटेगरी में हैंडक्राफ्टेड पेन स्टैंड, जो Q1 कैटेगरी से बिलोंग करता है। तो मैं इस कैटेगरी में देखता हूं, यहाँ पे देखो सिर्फ OEM ही लिखा है, रीसेलर नहीं है। इसमें एक ही प्रोडक्ट है, ज्यादा भी प्रोडक्ट होता तो भी आपको रीसेलर नजर नहीं आता। जैसे कि car, ambulance, automobile maximum Q1 में, हैंडक्राफ्ट आइटम मैक्सिमम में भी Q1 में चला गया। कार पहले पूरा पूरा Q1 में था, पर अभी इलेक्ट्रिक कार Q2 में आ गया है। देखो ये हर जगह पे आपको OEM नजर आएगा, कहीं आपको रीसेलर नजर नहीं आएगा।
हम यदि कोई चीज किसी से खरीद के बेचते हैं तो मैं रीसेलर हूं, मैं मैन्युफैक्चरिंग करता हूं और मैं ही बेच रहा हूं तो मैं ओईएम हूं। तो जो कैटेगरी Q1 से बिलोंग करता है उसमें रीसेलर एंट्री नहीं कर सकता, सिर्फ ओईएम ही अपना प्रोडक्ट बेच सकता है। क्लियर है Q1 category?
Sir OEM का फुल फॉर्म क्या है आप, आपने बताया अभी?
Original equipment manufacture. चलिए तो फिर आते हैं नेक्स्ट टॉपिक।
सर सर
हाँ बोलिए।
सर मैं पूछना चाहता था, मतलब ये जो इमेज जो आता है कैटेगरी जब हम देखते हैं उसके बाद जो इमेज आता है, इमेज के साथ में जो रेट लिखा है वो तो बहुत कम में लिखा रहता है, वो समझ में नहीं आया सर।
वो आपको अभी समझने की भी जरूरत नहीं है, क्या करोगे समझ के, आपको तो खरीदना नहीं है, बेचना है ना। अब अपने प्रोडक्ट रेट में बेचिए।
सर बेचना है। जी सर। सर हम लोग अपलोड करना पड़ेगा ना सर बाद में जो हम लोग बेचेंगे वो तो अपलोड।
हाँ, आपको जो रेट में चाहिए वो रेट में बेचेंगे।
एक्चुअली सर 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 हाँ, इसमें हम बायर भी है, तो कभी कभी हमें बाय भी करना पड़ता है।
हम्म,
एक्चुअली हम गवर्नमेंट गवर्नमेंट सेक्टर से हैं, तो
बायर है तो फिर आपको बताना पड़ेगा। अच्छा फिर, फिर ठीक है, फिर मैं टॉपिक्स को थोड़ा और एक्सट्रीमली क्लियर कर देता हूँ। चलो,
थैंक यू।
बायर है तो फिर तो क्लियर करना ही पड़ेगा। जैसे कि हम लोग लैपटॉप ही ले लेते हैं, चलो लैपटॉप में ही देख रहे थे, कॉमन प्रोडक्ट लेते हैं ताकि अपने को समझ में आ जाए। लैपटॉप नोटबुक देखो दस हजार में, दस हजार से कम क्यों नहीं है पता है क्या? दस हजार में ही है ज्यादा प्रोडक्ट, दस हजार से कम में क्यों नहीं है? किसी ने दस हजार से कम क्यों नहीं डाल दिया? इसलिए नहीं डाल पाया दस हजार से क्योंकि इस कैटेगरी में हर एक कैटेगरी का एक मिनिमम और मैक्सिमम प्राइस होता है। तो ये सबसे मिनिमम प्राइस है, मतलब इससे कम आप रेट डाल ही नहीं सकते, ये मिनिमम प्राइस है, इसीलिए दस हजार डाला है सब लोग। यदि इससे कम भी डालने को होता, लैपटॉप एक रुपया में मिलता तो लोग एक रुपया भी डाल देते। जैसे अभी बंद कर दिया है कैटेगरी, नहीं तो मैं आपको एग्जांपल भी बताता था। हाई मस्ट बोल के एक कैटेगरी था, हाई मस्ट पता है ना? हाई मस्ट,
लाइट का रहता है।
हाँ, Tower, tower light, high mast के साथ स्पेस है, पल्स होते हैं लाइट के साथ।
जी सर, जी sir. हाई मास्ट पोल्स होते हैं इसमें, ऑक्टागोनल लाइट्स लगते हैं।
हाँ बराबर, लाइट के साथ मिलता है मस्ट। जैसे देखो ये हाई मस्ट, ये कैटेगरी सोलर का है और विदाउट सोलर का भी है, ये सोलर वाला है, ठीक है। अब इसमें देखो, अब ये तो कैटेगरी बंद हो गया, अभी एक रुपया में भी था ये। देखते हैं दूसरा वाला, इसमें देखो सस्ता मिलेगा। देखो ये च-, फिर भी अभी चार हजार तीन सौ में, नहीं तो यहाँ पे एक रुपया में भी अवेलेबल था प्रोडक्ट, वन रुपीज में।
फिर भी 16 मीटर टावर का एक दो तीन छह लाइट के साथ 16 मीटर का लाइट 4300 में पॉसिबल है। चलो फिर से आते हैं लैपटॉप वाले में भी। कहाँ गया लैपटॉप का? आ, ये आई सेवन का। आई सेवन का लैपटॉप क्या दस हजार में कहीं पर मिलेगा? यदि यही प्रोडक्ट अमेजन पे होता तो क्या होता? सेम प्रोडक्ट यदि अमेजन पे मिल जाए आपको तो क्या होगा? ये तो ट्वेल्व जनरेशन है, आई सेवन का ट्वेल्व जनरेशन है। ये वाला कितना जनरेशन है देखो, फोर, पता नहीं जनरेशन पता नहीं चल रहा है, खोलूंगा तो पता चल जाएगा। हम्म, कितना जनरेशन है ये? यहाँ पे इलेवन जनरेशन, चलो थोड़ा ही डिफरेंस है, चलिए इलेवन जनरेशन।
इलेवन जनरेशन इलेवन जनरेशन
अब यहाँ समझते हैं, यही अमेजन पे सेम चीजें हैं अप्रोक्सीमेटली, इसका रेट फिर भी फोर्टी सेवन थाउजेंड है और ये आपको कोई दस हजार में दे रहा है लैपटॉप। ये अमेजन पे होगा तो मुझे लगता है अमेजन का साइड ही क्रैश हो जाएगा, होगा कि नहीं?
जी।
पर यह ये तो आज भी है, कल भी रहेगा और एक साल के बाद भी रहेगा दस हजार। ऐसे हर कैटेगरी में मिलेगा रीजनेबल।
सर तो सर
ऐसा नहीं है कि यही कैटेगरी, मैं एग्जांपल के लिए कैटेगरी बता रहा हूं, पर हर कैटेगरी में आपको देखने को मिलेगा ऐसा ही रीजन है।
लेकिन सर दस दस हजार में दस हजार में देगा क्या सर वो फिर?
हाँ बोलो, आप ऑर्डर करके बायर को बोलिए ऑर्डर करने के लिए, यहाँ पे बायर भी है प्रवेश सर, देखो एक बार ऑर्डर करके देता है कि नहीं देता है। बात यहाँ पे ये चीजें हैं, देखो हम किसी को रेट कम करने के लिए तो रोक नहीं सकते। मुझे यदि यहाँ पे दस हजार में बेचना है तो कोई मुझे रोक सकता है? हमें यदि अमेजन पे ये प्रोडक्ट पांच हजार में देना है तो मुझे क्या अमेजन रोक सकता है? मैं लॉस करके देना चाहता हूँ, अमेजन वाला मना तो नहीं कर सकता, कर सकता है क्या?
क्या ये एक्चुअल है क्या है सर ये? सर क्या ये गलत गलत रेट भी डालते हैं क्या इसमें लोग?
गलत तो रेट नहीं बोल सकते ना, सही रेट डाला है, अब उसकी मर्जी है, अब वो लॉस में देना चाहता है या फिर उसको प्रॉफिट, इसमें भी प्रॉफिट हो रहा है, अब ये तो हमें नहीं पता।
सर इसमें तो पॉसिबल नहीं है सर, ये तो पॉसिबल ही नहीं कि दस हजार मिल जाए सर।
मैं भी अब सर ये आपको लगता है क्योंकि आपको इससे ज्यादा में रेट में खरीदने को मिलता है। यदि उसको पांच हजार में खरीदने को मिला है तो दस हजार में बेच के पांच हजार फिर भी प्रॉफिट कमा लेगा ना। देखो हम ये बात पे एग्री ये बिल्कुल भी ये नहीं कर रहे, हम इसके ऊपर टॉपिक्स पे आते हैं कि एग्जैक्ट क्या है। तो यहाँ पे हम मना तो नहीं कर सकते किसी को। प्रॉब्लम ये है कि ये ऐसा है क्यों? इसलिए है कि, कि यहाँ पर ऑर्डर सिर्फ नॉन बायर सेलर को ही मिलता है, अननोन सेलर को ऑर्डर नहीं मिलता। जैसे कि ममता मैडम, यदि कोई आप प्रोडक्ट फ्री में दे दो यहाँ पे, आपको ऑर्डर मिलने के चांसेस एक परसेंट भी नहीं है।
यही लैपटॉप कितने में ऑर्डर जा रहा है आज ही देखते हैं, दस हजार में अवेलेबल है। यदि किसी को जेन्युइनली यदि कोई खरीदा हुआ होता, जेन्युइनली बता रहा हूं, कोई बायर यदि हम जेन्युइन बायर हम समझते हैं, सब लोग जेन्युइन बायर है, तो क्या वो दस हजार छोड़ के आई सेवन का लैपटॉप पचास हजार या एक लाख में खरीदता? यदि कोई सामान आपको पचास हजार में अमेजन में मिल रहा है, वही सामान आप पांच लाख में खरीदोगे? बिल्कुल भी नहीं, कोई भी नहीं खरीदना चाहेगा। यहां ऐसा क्यों? क्योंकि इसको ऑर्डर नहीं मिल रहे हैं, इसको दस हजार डालने के बाद भी ऑर्डर नहीं मिल रहा है, इसलिए तो यहाँ पे है। कोई लॉस में तो बेचना नहीं चाहेगा। आप ही बता रहे हो कि ये दस हजार में नहीं दे सकता, मतलब ये लॉस में तो नहीं देगा, चलो एक बार दे देगा, पर इतने सब लोग, इतने सारे लोग देंगे, मतलब इसको दस हजार में डालने के बाद भी ऑर्डर नहीं मिल रहा है, इसलिए यहां पड़ा है। चलो आज का ऑर्डर भी देख लेते हैं, आज क्या जेम पे ऑर्डर हुए हैं लैपटॉप का, तो उसका रेट देख लेते हैं, किस रेट में आज लैपटॉप में ऑर्डर हुआ है वो भी देख सकते हैं। कॉन्ट्रैक्ट, व्यू कॉन्ट्रैक्ट, आज लैपटॉप किस रेट में ऑर्डर हुआ है। क्या चाहिए अपने को? लैपटॉप नोटबुक, लैपटॉप नोटबुक के कैटेगरीज में कितने ऑर्डर आज हुए हैं, आज का ही देख लेते हैं। चलो पंद्रह से लेके सोलह के बीच ऑर्डर देखते हैं, दो दिन का। देखिए ये डायरेक्ट परचेज हुआ है जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट ने परचेज किया है, ये डिपार्टमेंट का नाम भी है। क्लियर हो गया। इसको आई फाइव फोर्टीन इंच का लैपटॉप खरीदा है ninety nine thousand eight hundred में। क्यों इसको दस हजार का लैपटॉप नहीं दिखा? देखो एएमडी रेजन थ्री का लैपटॉप खरीदा इसने पच्चीस हजार में। और भी देख लो, ये देखो सेंट्रल गवर्नमेंट ने खरीदा है, कौन सा मिनिस्ट्री ऑफ रोड ने खरीदा है, दो लैपटॉप खरीदे हैं इसने, कितने में खरीदे हैं? दो लाख अड़तीस, दो लाख चौंतीस हजार, मतलब एक लाख के ऊपर खरीदा है। और आई सेवन आपको दस हजार में मिल रहा था, वो भी एचपी का भी अवेलेबल है। कहां गया? एचपी का भी अवेलेबल। देखो सेम स्पेसिफिकेशन ऑलमोस्ट। क्यों उसने एक लाख बत्तीस हजार में खरीदा? ये सब नोन बायर ने खरीदा है, अननोन बायर ने नहीं। यदि प्रॉपर वे से ऑर्डर देना चालू हो जाए तो ये दस हजार वाले कब के गायब हो जाएंगे। बायर भी उन्हीं को ऑर्डर मिलता है जनरली सबसे ज्यादा जो लोग नोन में है। समझ में आ गया यहाँ का कॉन्सेप्ट? चलिए पहले ममता मैडम का ले लेता हूं, फिर बाद में आप लोगों के क्वेरी लेता हूं। ममता मैडम बोलिए।
ममता मैडम ठीक है, बोलिए नेक्स्ट, और किसको क्या पूछना है?
सर हेलो,
हाँ बोलिए।
ये जो प्राइस ऐड होता है ना कैटलॉग का, बाद में बायर के हिसाब से हम चेंज कर सकते हैं?
हाँ हाँ, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है, आगे आगे हम लोग डिस्कशन करेंगे, उसके हिसाब से चेंज कर सकते
चेंज कर सकते हैं।
सर एक चीज इसमें पूछना है, जैसे ये टेन थाउजेंड में इन्होंने अपने प्रोडक्ट्स प्राइसिंग किया हुआ है, प्रोडक्ट्स ये भी मतलब जेन्युइन है,
हैं। हम्म। हाँ जेन्युइन है।
ठीक है।
हम्म।
बट जिस जो बायर अभी आपने दिखाया कि उन्होंने वहां से परचेज किया है वन लाख से भी ऊपर की भी प्राइसिंग है, तो सर अ, यहाँ से मतलब एक बार दोबारा रिपीट करके मेरे को बता देंगे कि यहाँ से उन्होंने क्यों परचेज नहीं किया?
हाँ हाँ हाँ।
एक यही रीजन है कि
वो उसकी मर्जी है। अभी उसमें तो हम बायर को तो नहीं बोल सकते। बायर यदि जेन्युइनली परचेज किया होता तो ये दस हजार वाले एक भी नहीं दिखते, नहीं परचेज किया। आप भी आगे जाएंगे तो आप भी वही करेंगे जो सब लोग कर रहे हैं। गवर्नमेंट में सेक्टर में, गवर्नमेंट के सेक्टर वो सेक्टर से कुछ थोड़े अलग है, तो आपको वो समझना बहुत जरूरी है। यदि गवर्नमेंट में काम करना है तो गवर्नमेंट सेक्टर की तरह सोचना पड़ेगा। और एक चीज, यहाँ पे लैपटॉप दस हजार में बेचे या पंद्रह हजार में बेचे, यहाँ पे एक लाख बीच में और नाइन्टी थाउजेंड में एक लाख में ऑर्डर गया ना, आपको आपको आपके रेट में ऑर्डर मिलने से मतलब है। कोई फ्री में दे दे, क्या फर्क पड़ता है आपको? आपको उससे फर्क है? आपको वो देखना है कि मुझे दस हजार में वो लोग क्यों दे रहा है, या आपको लैपटॉप आई सेवन का लैपटॉप अस्सी हजार में बेचना है तो आपको अस्सी हजार में ऑर्डर मिलने से मतलब है। मुझे बात बताओ,
हम्म,
आप दस हजार क्या फ्री में दो फिर भी नहीं बिकेगा एक भी। अस्सी हजार में जिसको चाहिए वो अस्सी हजार में उसको ऑर्डर मिलता गया। मैं आपको अभी भी दिखा दिया एग्जाम्पल में, लाइव दिखाया, ऐसा नहीं कि कोई गलत डेटा दिखा रहा हूँ। क्लियर है?
हाँ सर।
हाँ बोलिए अशोक सर।
अ, सर फिर ऐसा क्यों है? क्योंकि जब जेम पे अ, हम लोग प्रोडक्ट बाई करने जाते हैं उसमें एल वन दिखाते हैं, L one always lowest value होगी।
हाँ हाँ हाँ
आप दिखा रहे हैं वहां पे कि उसने डायरेक्ट परचेस मतलब जो भी किया है वहां पे eighty thousand, ninety thousand, one lakh के प्रोडक्ट किया है, बट ये कोई ट्रिक है या सर?
हाँ हाँ हाँ।
अ,
कुछ नहीं, ऐसे बिना ट्रिक का भी होगा, आप उसका टेंशन मत लो। आपके seventy percent eighty percent order आपको आपके रेट में ऑर्डर मिलेंगे।
ओके,
हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोलूंगा, पर seventy to eighty percent without any trick आपको आपके रेट में ऑर्डर मिलेंगे, मेडिकल आइटम छोड़ के।
okay. मतलब ये स्पेसिफिकेशन अगर चेंज कर दें तो वो हिसाब से मतलब एडजस्ट कर सकते
विदाउट बस स्पेसिफिकेशन होकर में एडजस्ट होकर मिलता है, इसीलिए तो ऑर्डर जा रहे हैं।
हैं। ओके।
अ, सर एक क्वेश्चन पूछना है।
नहीं। हाँ बोलिए।
उन्होंने अस्सी हजार में खरीदा है, क्या उस कंपनी का रेट मेंशन होगा क्या यहाँ पे? कोई भी लैपटॉप अस्सी हजार का लैपटॉप कोई नहीं दिख रहा है इसमें सर।
कहाँ पे
तो उन वो,
है ना अस्सी हजार, क्यों नहीं है, है ना।
वो, वो सेलर नहीं दिख रहा है क्यों सर?
सेलर यहाँ नहीं दिखता ना सर, यार देखो one lakh ninety seven thousand में भी लैपटॉप है।
क्यों नहीं है?
Okay sir.
क्लियर है?
सर सर जैसे कि आपने बताया कि भी किसी की मतलब हर एक चीज़ का प्राइस मैक्सिमम और मिनिमम तय होता है कि इतना होना चाहिए, ठीक है?
हाँ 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 हाँ।
तो वो हम कहाँ पे देख सकते हैं कि भाई ये उस
तो जब आप कैटलॉग बनाएंगे, पेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा।
ओके। और सर एक और क्वेश्चन है कि जैसे आपने पहले बताया कि क्यू वन में मतलब डायरेक्ट जो मैन्युफैक्चर रहता है हम उसी के पास से मतलब बाहर ले सकते हैं, ठीक है?
हाँ हाँ
तो फिर अगर सोचिए कि अगर मेरे को एक कार बेचनी है और मैं मारुति सुजुकी का प्रोफेशनल डीलर हूँ, वैलिड डीलर, तो क्या मैं बेच सकता हूँ या फिर वो बाहर वो मैं?
हाँ। आप यदि प्रोफेशनल डीलर हो तो आप क्या हो, रीसेलर हो या ओईएम हो? पहले ये चीजें क्लियर होनी चाहिए। आप एक डीलर हो बड़े, आपके पास पूरे गुजरात में, मुझे ऐसा लगा कि आप गुजरात से बिलोंग करते हो, तो आप गुजरात से हो और आप पूरे गुजरात का मारुति कंपनी का जो भी कार आता है पहले आपके पास आता है और आप पूरे गुजरात में सप्लाई करते हो।
जी जी जी।
तो क्या आप डिस्ट्रीब्यूटर हो, डीलर हो, जो भी हो, आप रीसेलर हो या ओईएम हो, ये मैं बात कर रहा हूँ।
जी।
ओईएम कौन है? मारुति कंपनी का आप जो प्रोडक्ट बेच रहे हो तो उसका मैन्युफैक्चरर ओईएम कौन है?
Maruti company.
Maruti company है ना।
Okay sir. Okay okay.
आप किसी से खरीद के बेच रहे हो ना, भले डायरेक्ट मारुति कंपनी से ही खरीद रहे हो, पर तो हम खरीद के बेच रहे हो तो आप रीसेल कर रहे हो ना, खरीद रहे हो और फिर बेच रहे हो, तो आप क्या हो गए?
जी।
रीसेलर, है कि नहीं?
ओके। ओके।
रीसेलर।
आप रीसेलर हुए। तो हम मैंने आपको पहले ही बोला क्यू वन कैटेगरी में रीसेलर अलाउड नहीं है, तो आपको अलाउड नहीं है।
Reseller.
हेलो सर,
हाँ बोलिए।
ओएम में जो प्रोडक्ट हम रजिस्टर करते हैं,
सॉरी,
ओएम ओएम करके जो प्रोडक्ट हम रजिस्टर करते हैं,
हाँ
तब उसके लिए उसके जो प्रोडक्ट के जो क्वालिटीज हैं, यानी उसका जो सर्टिफिकेशन जो है प्रोडक्ट वाइज अलग अलग रहता है।
आगे डिस्कशन करेंगे। फिलहाल सर हम लोग एक टॉपिक्स को छोड़ के दूसरे टॉपिक्स में नहीं जाएंगे।
अच्छा सर।
क्लियर हो गया? चलो तो हम लोग फटाफट थोड़ा क्यू वन क्यू टू बता देते हैं। क्लियर समझ में आ रहा है कि नहीं लेक्चर, या फिर कॉम्प्लिकेशन जा रहा है, खासतौर पे नए लोग जिसको जेएम के बारे में पहली बार सुन रहे हैं?
नहीं आ रहा है।
नहीं ठीक आ रहा है सर समझ।
सर समझ में आ रहा है, बट इसमें ये जो अभी था ना टेन थाउजेंड और एटी थाउजेंड, इसमें थोड़ा सा ना कॉम्प्लिकेशन हो गया कि जैसे।
कॉम्प्लिकेशन मत समझो, वो ऐसा ही रहेगा, वो उसमें ये गवर्नमेंट का पोर्टल है, ये समझ, इसको एक्सेप्ट करना सीख जाओ। आपको आपको आपके ऑर्डर के रेट से मिलने से ऑर्डर से मतलब है, या कौन कितने में बेच रहा है उससे मतलब है। आप एक शॉप खोल के बेचे हो, बैठे हो मान लो, है आप भी लैपटॉप बेच रहे हो और मैं अब आपके बाजू में एक शॉप खोल के बेचा हूँ, बैठा हूँ, मैं भी लैपटॉप बेच रहा हूँ, मैं लैपटॉप दस हजार में दे रहा हूँ और आप लैपटॉप अस्सी हजार में दे रहे हो। आपका सेल हो रहा है, मेरा सेल नहीं हो रहा है, तो आपको टेंशन किस पे होना चाहिए कि मेरा दस हजार में मैं क्यों बेच रहा हूं उस पे आपको फोकस करना चाहिए कि आप अस्सी हजार में सेल कैसे कर लोगे उसके ऊपर आपका फोकस करना चाहिए।
अंकुर सर बोलिए।
सर मतलब मेरा वही पॉइंट था कि जैसे अमेज़न होता है, फ्लिपकार्ट है, हमारे अप्रोच, हमारा अप्रोच
हाँ मैं वही बता रहा हूँ ना, आपको किस पे फोकस करना जरूरी है कि मैं दस हजार करके मैं बेच रहा हूँ या अस्सी हजार में आप बेच, आप अस्सी हजार में करके बेच रहे हो। आप अस्सी हजार में रेट डालने के बाद आप यदि बेचने में एलिजिबल हो, आप अच्छा सेल कर रहे हो, तो क्या फर्क पड़ता है मैं द, मैं बाजू में शॉप खोल के दस हजार में बेच रहा हूँ, मैं कैसे बेच रहा हूँ,
वो सर एक ही कंडीशन में हो सकता है कि मीन्स अगर मेरा मार्केट ऑलरेडी बना हुआ है तो मैं तो एटी।
बना हुआ है, बस वही चीजें हैं। तो आपको आपको मार्केट बनाना है, नहीं तो यहाँ पे फ्री में डालने से भी नहीं बिकेगा। मैं तो पहले ही बोला हूँ, ये दस हजार डाल रहे हो, फ्री में डालोगे तो भी नहीं बिकेगा।
गवर्नमेंट का सिस्टम ऐसा थोड़ा बहुत तो मैनेज रहता है, वो हिसाब से सब अंडरस्टैंडिंग रहता है ना।
पूरा नहीं, पूरा पूरा नाइन्टी परसेंट। इसके वजह से आपको वो चीजें समझना है।
हाँ ये कॉमन है, ये
हाँ, तो इसीलिए वो वो इसीलिए तो है दस हजार में, इसलिए तो उसको ऑर्डर नहीं मिल रहा है, इसलिए तो दस हजार रेट है।
म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है बाकी का सब।
वही तो मैं समझा रहा हूँ कि दस हजार में इसको ऑर्डर नहीं मिल रहा है।
हाँ।
यदि इसको ऑर्डर मिलता तो ये दस हजार वाला कब का गायब हो जाता, ये लॉस में देता क्या? नहीं दे सकता। तो ये सस्पेंड हो जाता इसका अकाउंट, और जब सस्पेंड हो जाता तो ये ऑर्डर बाहर हो जाते। ऑर्डर नहीं मिल रहा है दस हजार में, इसलिए तो दस हजार में टिका है ये।
हम्म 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 हम्म।
मैं बाजू में दुकान खोलूंगा और लॉस में मैं कितने दिन तक चलाऊंगा? एक दिन, दो दिन, दस दिन। मैं तो बोल रहा हूँ एक साल के बाद भी ये दस हजार रेट दिखेगा आपको।
ओके।
तो है, आपको उससे मतलब मत रखो, आपको आपके रेट में ऑर्डर मिलने से मतलब रखना है अपने, है ना।
Okay. Okay.
Focus हमें क्या करना है, हमें अपने रेट में ऑर्डर। फिर भी थोड़े टॉपिक्स को क्लियर करना था क्योंकि बाहर भी बैठे थे, तो उसके लिए मैंने थोड़ा टॉपिक्स लिया, नहीं तो ये बताता भी नहीं। हम अपने ऑर्डर पे चलते।
Okay sir.
Clear है अभी भी ना? अभी भी डाउट है?
नहीं, क्लियर है।
सर एक बात करनी थी, ये एक्चुअली ना मेरा एक नोन था तो उसने किया ऑर्डर, पर वो मतलब वहां से वहां वहां से वो भेजते नहीं है, बोलते नहीं हमारे पास नहीं, खत्म हो गया, वो हो गया, बड़ी बार ऐसे हुआ है।
हम्म हम्म हम्म।
बेशक दस हजार का है, पर जब ऑर्डर करोगे तो वो बोलेंगे नहीं सर कैंसिल कर लो ऑर्डर आप, ये बोलते
हाँ, तो क्योंकि ऐसे लोग बैठे हैं ना, उसने गलत रेट डाल दिया है, अब उसको उस ऑर्डर में नहीं दे पा रहा है, तो वो क्या बोलेगा, नहीं है, खत्म हो गया, कोई ना कोई ऐसे देगा, क्या करेंगे आप?
हाँ।
सस्पेंड करेंगे। एक को सस्पेंड करेंगे, दूसरा खड़ा है, कितने लोगों को सस्पेंड करोगे आप?
हम्म, हम्म। पर इसमें सर कोई कोई ऐसे एडिट में तो एडिट में कोई ऐसा ऑब्जेक्शन तो नहीं आती मतलब कि आप अपने
सर मेरे कंसर्न है क्या सर, हम लोग इस टॉपिक्स को यहाँ पे निकाल देते हैं, हमें उससे कौन क्या में बेच रहा है क्या फर्क पड़ता है, हमारे लिए इतना ही टॉपिक।
ठीक है, ठीक ठीक। हाँ जी।
हमें हमें रेट में अपने रेट में ऑर्डर से मतलब रखेंगे या इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे? जितना करेंगे डिस्कशन ये हमारा वेस्ट है, है कि नहीं?
ठीक है, ठीक है, करिए।
बराबर है कि नहीं अमित सर?
हाँ जी, हाँ जी, ठीक।
क्लियर है सबको? आगे बढ़ते हैं। चलो, तो हम लोग क्यू वन पे थे, क्यू वन कैटेगरी समझ में आ गया। नेक्स्ट क्यू टू कैटेगरी में आते हैं। क्यू टू कैटेगरी में जैसे कि सभी आईटी के equipments, laptop, desktop, computer, CCTV, सभी आईटी के रिलेवेंट जो भी प्रोडक्ट्स हैं सब Q2 कैटेगरी में, मैक्सिमम, सभी नहीं मैक्सिमम, है ना। आ, अब यहाँ तो नहीं दिख रहा है, पर डेस्कटॉप, कंप्यूटर, लैपटॉप वगैरह जो भी देखोगे, सीसीटीवी, है ना, बड़े इलेक्ट्रॉनिक्स, फ्रिज, उसके बाद टीवी, एसी, ये सब देखो Q2 में है। मैक्सिमम चीजें आपको Q2 कैटेगरी में नजर आएगा। अभी कुछ कैटेगरीज में और बदलाव हुए हैं, जैसे कि फर्नीचर आइटम भी Q2 में, जैसे चेयर, चेयर भी Q2 में चला गया है, है ना। रिवॉल्विंग चेयर बोलो, कैफेटेरिया चेयर, ऑफिस चेयर, ये सब आपको Q2 में नजर आते हैं। तो ऐसे आपको ऑडिटोरियम चेयर, ये सभी Q2 में चले गए। पर अभी भी कुछ चेयर्स हैं जो Q2, Q3 में भी है, ऐसा भी नहीं है। प्लास्टिक चेयर Q3 में है, क्लासरूम चेयर Q3 में है, है ना, एयरपोर्ट टर्मिनल चेयर Q3 में, पब्लिक सीटिंग चेयर Q3 में है, व्हील चेयर Q3 में है, ऐसे भी कुछ चेयर्स हैं। तो ये डिपेंड, ये जेम डिसाइड करता है किसको कहाँ रखना है। तो जो भी कैटेगरी Q2 से बिलोंग करेगा, जिसके सामने Q2 लिखा रहेगा, वहां पे मस्ट है आपके पास ऑथराइजेशन होना चाहिए। विदाउट ऑथराइजेशन आप Q2 में प्रोडक्ट नहीं सेल कर सकते। ऑथराइजेशन कहां से मिलेगा? वो ब्रांड से मिलेगा, वो कंपनी से मिलेगा। जैसे कोई भी कैटेगरी ले लेते हैं, रिवॉल्विंग चेयर की कैटेगरी ले लेते हैं। अब रिवॉल्विंग चेयर में यहाँ पे आपको दोनों नजर आएगा, रीसेलर भी और ओईएम भी। देखो रीसेलर भी नजर आ रहे हैं, है ना। तो जैसे कि ये लाइफ केयर का प्रोडक्ट है, मुझे यदि ये प्रोडक्ट बेचना है लाइफ केयर का, तो मुझे इस कंपनी से ऑथराइजेशन लेना ही पड़ेगा। बिना इस कंपनी से ऑथराइजेशन लेके मैं इनका प्रोडक्ट नहीं बेच सकता, मस्ट है। क्यों? रीजन क्या है? क्योंकि ये Q2 कैटेगरी में, Q2 कैटेगरी में अनब्रांडेड आइटम नहीं मिलेंगे, जो भी मिलेंगे उसमें ब्रांड का नाम जरूर मेंशन होगा, इसीलिए यहां ऑथराइजेशन मस्ट है। विदाउट ऑथराइजेशन कोई भी प्रोडक्ट जो Q2 से बिलोंग करता है आप सेल नहीं कर सकते।
सर एक सवाल है, ऑथराइजेशन में लेने के लिए क्या करना पड़ता होगा सर?
ओईएम से कांटेक्ट करना पड़ेगा। जैसे डिस्ट्रीब्यूटर या डीलरशिप लेने के लिए क्या करना पड़ता है आपको? कोई भी चेयर का डिस्ट्रीब्यूटर या डीलरशिप चाहिए। मुझे गोदरेज कंपनी से डिस्ट्रीब्यूटरशिप चाहिए मेरे डिस्ट्रिक्ट में, तो मुझे क्या करना पड़ेगा?
प्रायर अथराइजेशन मिलनी चाहिए सर ओईएम से।
है? क्या बोले सर? सॉरी परवेज सर।
मैं बोल रहा हूँ सर फिर प्रायर अथराइजेशन ओईएम से मिलनी चाहिए इसके लिए।
हाँ मिलना चाहिए, बराबर है। देखो तो मुझे उनसे कांटेक्ट करना पड़ेगा एनी कंडीशंस, चाहे वो मेल हो, फोन नंबर हो, कस्टमर केयर हो, कैसे भी, या फिर उनके ऑफिस में विजिट करके। फिर उसके जो भी कंडीशंस होंगे, उसको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगता है, यदि कोई डिपॉजिट वगैरह है, जो भी एक्स वाई जेड, उसको मुझे उसके साथ एक साइन करना पड़ेगा और उसके बेस पे वो मुझे ऑथराइजेशन देंगे। ये ऑथराइजेशन डिस्ट्रीब्यूटर में आपको हार्ड कॉपी में ऑथराइजेशन देता है, या हार्ड कॉपी में आता है, या एक ऑथराइजेशन कोड मिलता है जेम की तरफ से, वो कोड आप यूज करेंगे।
ये हो गई पहली चीज है। ये हो गया प्रॉपर ऑथराइजेशन।
सर ये जिम की तरफ से मिलता है?
सॉरी,
जिम की तरफ से मिलता है क्या वो, ओईएम की तरफ से मिलता है?
जेम की तरफ से नहीं सर, वो कंपनी ओईएम, ये सभी ओईएम प्रोवाइड करता है।
हाँ, आपने जिम बोला ना, जिम पोर्टल।
GEM PORTAL नहीं बोला मैं, बोला GEM PORTAL का आपको कोड मिलेगा, क्योंकि वो कंपनी भी जेम पे रजिस्टर्ड है, तो वो GEM PORTAL पे कोड इशू करेंगे और वही कोड आपको यूज होगा।
हाँ हाँ, ये इंफॉर्मेशन अपडेट करने का।
ठीक है, वो आपको मैन्युफैक्चरर से लेना पड़ेगा, लाइक डिस्ट्रीब्यूटर और डीलरशिप सेम तरीके का है। उसके लिए पैटर्न है कि आप अप्लाई कर सकते हैं। बड़ी बड़ी कंपनीज जो है, जैसे कि एचपी हो गया, डेल हो गया, एसर हो गए, या फिर कैनॉन हो गया, बड़े जो भी कंपनीज है, एलजी हो गया, ये बड़ी कंपनी आप उनके वेबसाइट में जा सकते हो। उनके वेबसाइट में जाके जेम पे कस्टमर केयर को भी कांटेक्ट कर सकते हो। कस्टमर केयर को कांटेक्ट करके बोलने का मुझे जेम के कस्टमर केयर से बात करना है या फिर उनके सेल्स टीम से बात करना है, तो फिर आप वो आपको आपके कंडीशन बताएँगे, जो मैं आपको ऑथराइजेशन देने के लिए आप इतना का सेल दे दो, या फिर जो भी उनके टर्म्स होंगे वो आपको बताएँगे। आप उनके अकॉर्डिंगली एग्री हो जाते हो तो आपको ऑथराइजेशन कोड फिर कोई चार्जेस नहीं लेता, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है उनके तरफ से।
सर ये ओईएम के तरफ से डिस्ट्रीब्यूटरशिप में, वो जेन्युइन ओईएम की तरफ से डिस्ट्रीब्यूटरशिप मिलने के बाद,
सॉरी, आपकी आवाज क्लियर नहीं।
हेलो, तरफ से ऑथराइजेशन मिलने के बाद, डिस्ट्रीब्यूटरशिप मिलने के बाद बाद में जिम पोर्टल के लिए हमको प्रोडक्ट कैटलॉग के लिए अप्लाई करना पड़ेगा।
हाँ बोलिए। हाँ वो मैं आपको आगे बताऊँगा, फिलहाल आपको कोड के लिए रिगार्डिंग डिस्कशन चल रहा है। ठीक है।
बाद में उसको से कोड मिलेगा।
हाँ
सर, मेरा भी क्वेश्चन था।
हाँ बोलिए।
सर, जैसे ना फेसबुक में बड़े लोग डालते हैं कि ऑथराइजेशन मतलब ये आपको मिलेगा कोड हम देंगे, तो वो सर वो वो ओईएम से ले लेते हैं या खुद से क- करते हैं वो थोड़ा सा?
यस सर, अभी नहीं, वही हमसे लेते हैं। देखो अभी कैसे, जैसे हमारे भी कुछ कुछ कंपनीज हैं जिनके साथ हमारी पहचान है, मतलब देखो जैसे कुछ एक ब्रांड का नाम बताते हैं, जैसे कि काजोल ब्रांड आप देखोगे, चाहे वो डेस्कटॉप ले लो, लैपटॉप ले लो, किसी भी कैटेगरी में देख लो, including medical item, maximum item में, चाहे चेयर में ले लो, डेस्कटॉप वगैरह सभी में काजोल ब्रांड आपको मिलेगा।
हाँ जी। हाँ जी।
काजोल ब्रांड ये कोई मैन्युफैक्चरर नहीं है,
ठीक है। हाँ जी।
फिर भी ये ओईएम है। मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ, आगे इसके बारे में डिस्कशन डिटेल्स में करेंगे। यदि आपका टर्नओवर 500 करोड़ से ज्यादा है तो आप ओईएम बन सकते हो विदाउट मैन्युफैक्चरर के भी।
हाँ जी।
ये जेम का एक कंडीशन है, उसके बेस पे काजोल ब्रांड को मिला है।
ठीक।
अब इनके पास कोई प्रोडक्ट ही नहीं है, पर ये ओईएम है, तो ये क्या करता है, ये ऑथराइजेशन कोड दे देता है। प्रोडक्ट आप एचपी का दो, डेल का दो, काजोल ब्रांड का ऑथराइजेशन ले लो, उसके लिए जो भी उसके चार्जेस है वो चार्जेस वगैरह लेते हैं।
ठीक है।
हमारे तरफ से भी ऐसा ही, हम भी फिर ऐसे ही प्रोवाइड करते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक।
तो ऐसे हमारे कुछ कंपनीज है जिनके साथ टाइप है, तो हम उनके ऑथराइजेशन कोड फिर इस तरीके से दे देते हैं। ओईएम से ही मिलता है, ऐसा नहीं कि हमें अलग कहीं से मिलता है।
ठीक है, ठीक, क्यूटी में हम ले सकते हैं मतलब उनसे ऑथराइजेशन लेके तो।
हाँ हाँ यस।
ठीक है, समझ आ गया। Thank you.
क्लियर हो गया?
सर एक चीज पूछनी थी आपसे।
हाँ।
अ, सर ये ऑथराइजेशन जो ओईएम से मिलता है ये लेटर हेड पे देते हैं या कैसे?
तो ये तो ओईएम की मर्जी है, वो लेटर हेड पे दे, आपको बुला के दे, आपके यहाँ कैसे लिख के दे दे, मेल कर दे, वो तो ओईएम अपने तरीके से देगा, इसमें तो कोई रोल नहीं है अलग।
ओके ओके, तो उसी ऑथराइजेशन को हम फिर जैम पे अपलोड कर सकते हैं।
गेम पे अपलोड करेंगे, यस
ओके ठीक है।
अच्छा सर एक और क्वेश्चन था, जैसे मैंने उनसे ऑथराइजेशन ले ली, अब जो प्रोडक्ट मैं कहीं से भी लूँ या मुझे तुम्ही से लेने पड़ना प्रोडक्ट?
सर वो आगे डिस्कशन करेंगे, फिलहाल हम लोग इतने पे टॉपिक्स को स्टॉप करते हैं क्योंकि हम डिटेल्स में नहीं जा रहे।
ठीक है,
जब हम आगे पढ़ाएंगे तो उसके बारे में डिटेल्स बताएंगे, नहीं तो फिर हमारा क्लास यही खत्म नहीं होगा, है ना।
ठीक। हाँ जी, हाँ जी, ठीक है।
चलो क्लियर हो गया यहाँ तक। नेक्स्ट टॉपिक्स पे आते हैं। क्यू टू क्लियर हो गया? क्यू टू तक में कोई डाउट्स है? अब ये समझ लो, आपके दिमाग में एक चीज बैठा लो कि क्यू टू में बेचना है तो ऑथराइजेशन मस्ट है। यदि आपके पास ऑथराइजेशन नहीं है तो आप क्यू टू प्रोडक्ट सेल नहीं कर सकते। जिनके पास ऑथराइजेशन होगा वही क्यू टू प्रोडक्ट को सेल कर पाएगा। क्यू वन में तो आपको एंट्री ही नहीं है, क्यू टू में विदाउट ऑथराइजेशन एंट्री नहीं है। नेक्स्ट क्यू थ्री, जैसे क्यू थ्री में क्या है, प्रोसेसर है, डेस्कटॉप मदरबोर्ड है, या फिर कोई भी आइटम ले लेते हैं, कैबिनेट है, ये डेस्कटॉप सर्च किया हूं इसलिए, माउस पैड है, क्योंकि हम लोग डेस्कटॉप सर्च किया है, अलग सर्च करेंगे तो उसके रिलेवेंट हमें प्रोडक्ट मिलेगा। मैक्सिमम प्रोडक्ट क्यू थ्री में है, तो जो भी प्रोडक्ट आपको क्यू थ्री में नजर आएगा, कॉमन प्रोडक्ट लेते हैं, जैसे कि किसी ने चैट बॉक्स में डाला है तो ताकि आपको समझ में आ जाए। चेयर सूट केयर, चेयर तो सर इसमें है क्यू टू में, सूट्स, तो सूट देखते हैं क्या सूट है, शायद सूट यदि होगा भी तो क्यू फोर में होगा मुझे लगता है। ट्रैक सूट देखो क्यू टू में है, ट्रैक सूट स्पोर्ट सूट, सिर्फ सूट तो नहीं दिख रहा खाली, जैसे अभी होगा फिर अलग कुछ नाम से होगा, चलो अभी उसके बारे में हम डिस्कशन नहीं कर रहे हैं। अब जैसे कि यहाँ पे ट्रैक सूट ही ले लेते हैं, ट्रैक सूट। अब ये क्यू थ्री की कैटेगरीज है, अब इसमें रीसेलर भी मिलेगा मैंने, अब इसमें अनब्रांडेड आइटम मिलना चालू हो जाएगा। क्यू थ्री क्यू फोर में आपको अनब्रांडेड आइटम मिलेंगे, क्यू टू तक आपको अनब्रांडेड नहीं दिखते थे। क्यू थ्री में अब आप प्रोडक्ट के लिए ऑथराइजेशन आपके लिए थोड़ा मैंडेटरी हो जाएगा। जैसे कोई प्रोडक्ट में आपको ऑथराइजेशन लगेगा कि नहीं लगेगा वो ब्रांड डिसाइड करेगा। जैसे ऑल इंडिया मिलिट्री बोल के एक ब्रांड अवेलेबल है, क्या मैं इस प्रोडक्ट को सेल कर सकता हूं कि नहीं, तो इस प्रोडक्ट को सेल कर सकता हूं कि नहीं, इस प्रोडक्ट को हम एक ओपन करते हैं और यहां देखेंगे इसमें क्या लिखा है, reseller not verified by OEM लिखा है। यदि reseller not verified by OEM लिखा है मतलब इस कंपनी का प्रोडक्ट आप विदाउट एनी ऑथराइजेशन बेच सकते हैं, यदि क्यू थ्री कैटेगरी में हुआ तो।
इसके लिए आपको अब ऑथराइजेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। विदाउट एनी ऑथराइजेशन आप इसको सेल कर पाएंगे। ठीक है, सेम अनब्रांडेड आइटम तो सेल कर ही पाएंगे, अनब्रांडेड आइटम के लिए तो प्रॉब्लम है ही नहीं, ये तो आपको ओईएम नॉट वेरीफाइड ही रहेगा। तो कौन सा प्रोडक्ट सेल नहीं कर पाएंगे, तो मैं थोड़ा हाई टू लो में जाता हूं। अब जैसे ये वाला एडिडास का है, क्या ये वाला प्रोडक्ट हम सेल कर पाएंगे विदाउट ऑथराइजेशन? एडिडास का ब्रांड, ऐसा मत समझना कि एडिडास का ब्रांड है तो सेल नहीं कर पाएंगे, हो सकता है सेल कर सकते हैं। ये देखेंगे ओईएम वेरीफाइड है, यदि कोई कैटेगरी में ओईएम वेरीफाइड रहा तो Q3 कैटेगरी हुआ और ओईएम वेरीफाइड रहा तो आप इस प्रोडक्ट को सेल नहीं कर पाएंगे विदाउट ऑथराइजेशन। Q2 में क्या था, कोई भी प्रोडक्ट सेल नहीं कर पाते थे। अब Q3 में क्या हो गया, कुछ ब्रांड सेल कर पाएंगे विदाउट ऑथराइजेशन, कुछ ब्रांड नहीं कर पाएंगे। समझ में आया? ठीक है, तो ये सभी आपको इस तरीके से नजर आता है। ऐसा नहीं है कि ऐसा बहुत सारे आपको ब्रांड मिल जाएंगे जो ओईएम नॉट वेरीफाइड भी होंगे, ये वेरीफाइड, ये ऐसा बहुत ब्रांड मिलेंगे, ऐसा भी नहीं है Q3 में भी। अब ये तो एडिडास के ही दिख रहे हैं, आप सर्च करेंगे तो आपको ये ऐसा पता चल जाएगा। जैसे ये जेन ब्रांड है, इसको देख लेते हैं, ये देखो नॉट वेरीफाइड है, टॉप लिस्ट में था फिर भी ये नॉट वेरीफाइड है, तो हमें ये प्रोडक्ट सेल कर पाएंगे। मुझे इसके लिए, ये ब्रांड के लिए ऑथराइजेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। ममता मैडम बोलिए। ममता हाँ बोलिए।
हेलो। सर आवाज आ रही है?
अरे अरे बोलिए।
सर मेरा ये क्वेश्चन है कि अ, आप कह रहे हो ना प्रोडक्ट, कई बार हमारे प्रोडक्ट क्या होते हैं, ओईएम से अप्रूवल नहीं होते हैं, अ, वो पेंडिंग में चले जाते हैं, लेकिन हम अ, काफी दिनों से क्या कर रहे हैं, अ, कोई इसका जैम का काम करता होगा उसको हम पे करते हैं, देन वो पता नहीं कौन सी ट्रिक यूज करता है कि वो अप्रूवल मिल जाता है ओईएम का।
बराबर है,
इसका ट्रिक क्या हो सकता है इसमें?
ट्रिक होता है ना उस पर भी, बहुत जगह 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 पे ट्रिक्स अवेलेबल है।
सर वो कैसे करें, वही है ना, हमें डेली पेमेंट करना पड़ता है उसके लिए।
नहीं मैम देखो, हाँ वो तो है ही, मैंने पहले बोला मैडम जो ट्रिक मैं बताऊंगा वो पहले ही मैं आपको क्लियर कर दिया हूँ, जो नहीं बताऊंगा वो पहले ही मैंने आपको क्लियर कर दिया हूँ। तो यहाँ कोई ट्रिक्स के यूज नहीं करेंगे हम, जो प्रॉपर जेम होता है उसमें भी कुछ ट्रिक्स कवर करूंगा, वो मैंने आपको बता दिया हूँ क्या क्या ट्रिक कवर करूंगा।
ठीक है। तो सर ये ट्रिक्स की क्लासेस के लिए क्या है प्रोसेस जो भी है, वो हम कैसे लगा सकते हैं?
नहीं है वो क्लासेस सेल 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 पे नहीं है मैडम,
नहीं है सर।
नहीं है, सेल पे नहीं है।
ओके।
सर इसका कोई सोल्यूशन वगैरह? क्योंकि
सॉल्यूशन तो नहीं है, आप कंपनी ओईएम से कांटेक्ट करो, ओईएम से ऑथराइजेशन करा दो, आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ेगा। कंपनी वाले जो डायरेक्ट अप्रूव करेंगे तो कोई भी चार्जेस नहीं लगता, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है।
सर ऐसा कैसे, मतलब कि उनके पास हमारे काफी प्रोडक्ट है तो उनके पास अप्रूवल मिल जाता है वो इजीली।
मैडम बहुत सारी चीजें ऐसे, बहुत सारी चीजें जेम पे मिलती है, हमारे पास भी मिलता है, हम भी करवाते हैं, तो ऐसा कुछ बोल सिर्फ सकते पाटिल सर बोलिए।
ठीक। ठीक है। Okay sir.
अ, सर अभी आपने जो एडिडास का दिखाया प्रोडक्ट, तो उसमें एडिडास के दो तीन आइटम्स थे, तो ऐसा है ना कि एक एडिडास का सपोज आपने प्रोडक्ट निकाला, उसमें ओईएम ऑथराइज था, तो हर एक प्रोडक्ट के लिए वो मतलब ऑथराइज।
हाँ, हर एक प्रोडक्ट ओईएम वेरीफाइड ही रहेगा। फिर एक ही प्रोडक्ट उस कंपनी का सर्च करना है, दूसरा और देखना ही नहीं है, सब प्रोडक्ट फिर सेम में रहेगा,
ओके सर. ओके सर, उसमें अपना टाइम बच जाएगा।
टाइम बच जाएगा। यस, क्लियर हो गया क्यू थ्री कैटेगरी में? और किसी को कोई डाउट्स है?
सर, सर एक क्वेश्चन है सर क्यू थ्री में।
हाँ
सर मान लो कि कंपनी का प्रोडक्ट है, क्या है, तो क्या हम उसे क्यू थ्री में बेच सकते हैं?
हाँ,
कोई कंपनी का प्रोडक्ट है।
ये क्यू थ्री में आप बेच सकते हैं, ये आप नहीं डिसाइड करेंगे ना सर। ये आपके प्रोडक्ट की कैटेगरी किसमें है, क्यू थ्री में है, क्यू टू में है, क्यू वन में है, क्यू फोर में है, उसके रिगार्डिंग प्रोडक्ट आएगा ना।
हाँ जी। सर, अ, सर जैसे मदरबोर्ड है,
बात वो नहीं कर रहा हूँ, मेरा प्रोडक्ट किस कैटेगरी, मेरे कैटेगरी कौन डिसाइड करता है? जेम।
जेम जेम।
हाँ, तो आपका प्रोडक्ट किस कैटेगरी में आता है उसके हिसाब से रूल्स चलेंगे। यदि आपका प्रोडक्ट किस कैटेगरी के सामने क्यू थ्री है तो क्यू थ्री के रूल है, क्यू टू है तो क्यू टू के रूल्स है।
तो सर अगर अच्छा ठीक ठीक ठीक। मीन्स अगर मदरबोर्ड अगर क्यू थ्री में अगर आ गया तो मतलब बेशक वो बेशक वो कंपनी का भी है, मैं तब भी उसे बेच सकता हूँ ना बिना ऑथराइजेशन ना।
हाँ, तो क्यू थ्री में है फिर वो क्यू, हाँ बेच सकते हैं। यस यस,
ठीक है।
Sir one minute sir.
हाँ बोलिए।
Sir simple जैसे क्यू थ्री में जो भी प्रोडक्ट है उसका अ, मतलब स्पेसिफिकेशन देख लिया जाए, अगर वो ओईएम वेरीफाइड है तो विदाउट ऑथराइजेशन सेल नहीं होगा, और ओईएम वेरीफाइड नहीं है तो हम सेल कर सकते हैं।
ओईएम वेरीफाइड है, हाँ बराबर, और वह नॉट वेरीफाइड है तो सेल कर सकते हैं, उसके लिए ऑथराइजेशन नहीं लगेगा, चाहे वो कोई भी ब्रांड क्यों ना हो।
ठीक, थैंक यू सर. ये क्यू थ्री कैटेगरी है, ठीक सर।
क्यू थ्री कैटेगरी में।
Okay sir.
चलिए फिर आते हैं next Q four category. Q four में मैक्सिमम सैनिटरी के आइटम्स और स्टेशनरी, सैनिटाइजर आइटम और सैनिटाइजरी जो भी आइटम है और स्टेशनरी आइटम, ये सब क्यू फोर में मैक्सिमम। ये छोड़ के भी बहुत सारे आइटम क्यू फोर में भी है। <clears throat> ऐसा नहीं कि सभी बुक्स क्यू फोर में था, अब क्यू टू में चला गया, तो ये शिफ्ट भी होता है, ऐसा नहीं। तो इसमें सबसे कॉमन प्रोडक्ट ले लेते हैं, जैसे कि कॉपियर पेपर, ये सबसे कॉमन प्रोडक्ट है, सबसे बहुत ज्यादा जरूरत है अपने, मतलब यूजफुल चीज है, सबसे ज्यादा ऑर्डर निकलता है कॉपियर पेपर में, तो ये कॉपियर पेपर है, ये क्यू फोर कैटेगरी में है। <clears throat> क्यू फोर कैटेगरी का रूल ये है, पूरा क्यू टू के अपोजिट। क्यू टू के अपोजिट मतलब क्यू टू में क्या था? ऑथराइजेशन लगेगा ही लगेगा। क्यू फोर में ऑथराइजेशन लगेगा ही नहीं, चाहे वो ओईएम वेरीफाइड ही क्यों ना हो। अब आपको ब्रांड देखने की जरूरत नहीं है, ये वेल, ये ओईएम वेरीफाइड है, है कि नहीं? पर ये क्यू फोर कैटेगरी में फिर भी हम ये प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं और इसके लिए मुझे ऑथराइजेशन नहीं लगेगा। यदि कोई भी प्रोडक्ट क्यू फोर कैटेगरी में है तो उसके लिए ऑथराइजेशन नहीं लगेगा। समझ में आ गया क्यू वन से क्यू फोर के रूल्स? हाँ बोलिए ममता मैडम, बोलिए सर। नेक्स्ट और किसी को कोई डाउट्स है?
सर अ, मतलब जो क्यू थ्री है उसमें ऑथराइजेशन लग भी सकता है या नहीं लग सकता, पर जो क्यू फोर में नहीं लगेगा ना व- व- वैसा ना?
नहीं, हाँ क्यू फोर में लगेगा ही नहीं, एकदम क्यू टू के पूरे अपोजिट।
तो ठीक है, क्यू थ्री में हम मतलब ले भी सकते हैं या नहीं भी ले सकते, ऐसा क्या?
नहीं सर, क्यू थ्री में डिपेंड अपॉन ब्रांड, जो ब्रांड ओईएम वेरीफाइड है वो लगेगा, जो ब्रांड में ओईएम नॉट वेरीफाइड है उसमें नहीं लगेगा।
हाँ जी।
सर एक सवाल है सर, कैटेगरी Sir category बनाते हैं
एक मिनट सर, एक minute. Mamta madam, Mamta madam, Mamta madam please unmute fast करेंगे आप, आपकी वजह से फिर बहुत आपको दो तीन बार आवाज देना पड़ता है। चलो नेक्स्ट बोलो।
हेलो।
हाँ बोलिए मैडम।
हेलो सर, अ, सर ये मैं पूछ रही थी कि टेजेंट ग्रुप का ए फोर का पेपर आता है, उसका ओईएम वेरीफाई वेरिफिकेशन मिलता नहीं है। मैं काफी बार ट्राई कर चुकी हूँ उसका ना, बाकी ब्रांड्स का मिल जाता है, सिर्फ इसका नहीं मिल रहा है।
आपको कोई भी नहीं, आप प्रोडक्ट डायरेक्ट पेयर कर लो, आपका प्रोडक्ट पेयर हो जाएगा।
कैसे सर, डायरेक्ट पेयर कैसे?
तो वो आगे बताऊंगा ना मैडम, अभी फिलहाल मैं बोल रहा हूँ और इसके रूल बता रहा हूँ।
ठीक है सर। नहीं, आप कह रहे हो ना कि इसमें जरूरत नहीं पड़ती ओईएम की।
नहीं जरूरत, मैं वही तो बता रहा हूँ आपको, जरूरत नहीं पड़ता है, चाहे वो कोई भी हो।
हाँ जी।
यदि वो क्यू फोर कैटेगरी से बिलोंग करता है तो क्यू फोर कैटेगरी में ऑथराइजेशन नहीं लगता है, आप डायरेक्ट सेल कर सकते हैं विदाउट एनी ऑथराइजेशन, चाहे वो कोई भी ब्रांड क्यों ना हो।
ठीक है सर। Okay sir.
चलिए नेक्स्ट क्वेरी, और क्या डाउट है किसी को?
सर कैटेगरी जब बनाते हैं तो Q two Q three GeM decide करता है या प्रोडक्ट हम डालते तब होता है सर?
हाँ बोलिए। जेम जेम डिसाइडेड है। ये आज आपको क्यू फोर में नजर आ रहा है, कल ये क्यू टू में नजर हो सकता है, जरूरी नहीं कि हमेशा ये क्यू फोर में रहेगा। ये जेम डिसाइड करता है, ये बदल भी सकता है, बदल गया इसके रूल्स बदल जाए।
मैं अपना प्रोडक्ट कैसे बस कब कैसे डालूंगा, मतलब कि
सर आपको आपका कैटेगरी फाइंड आउट करना पता है, तो आपका जब कैटेगरी फाइंड आउट करेंगे तो आपकी कैटेगरी के सामने लिखा रहेगा कि आपका कैटेगरी कौन से में है, क्यू में, क्यू वन में, क्यू टू में, क्यू थ्री में।
आप आगे बताएंगे सर कैटेगरी कैसे?
बता तो रहा हूँ अभी, अभी भी तो बताया थोड़े, फर्स्ट में क्लास तो वहीं से चालू किया मैंने। जब तक वो नहीं समझेंगे तो ये कैसे समझेंगे आप? उस टाइम आपने सवाल क्यों नहीं किया फिर?
अच्छा,
मैंने तीन चार कैटेगरी फाइंड आउट करके भी बताए जितने लोगों ने मुझे दिया था।
ओके।
आप क्लास पे ध्यान नहीं दे रहे हो मतलब, और जितना आप ध्यान नहीं दोगे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे जाके आपको उतना ही तकलीफ होगा, ये भी मैं बता रहा हूँ। ये जेम है, यदि आपने थोड़ा भी मेरा क्लास मिस किया तो जितना जितना आगे जाओगे आपको तकलीफ बढ़ता चला जाएगा।
तो सर आपने कैटेगरी सर कैटेगरी आपने फॉरवर्ड किया, आपने बनाना नहीं क्रिएट नहीं किया सर।
क्रिएट नहीं किया।
हाँ तो नहीं किया तो आपको आपको आगे जाके आपको तकलीफ होगा। आप मत सुनो, फोन उठाओ, कुछ काम में बिजी हो जाओ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता।
नहीं समझ में नहीं आया,
आगे जाके आपको तकलीफ देखो कैसा होगा।
अभी समझ में नहीं आ रहा था तभी पूछा मैंने सर।
नहीं, आपने आगे की क्लास नहीं दिए, देखे ध्यान दिए।
ये फर्स्ट क्लास है मेरा।
हाँ, तो फर्स्ट ही सबका फर्स्ट ही क्लास है सर, दूसरा क्लास नहीं है किसी का। हम जैसे जैसे बता रहे हैं वैसे वैसे समझते जाओ। मैं वहाँ पे क्वेश्चन पूछने का टाइम भी देता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ, तो आपको समझना है।
सर।
ये दोबारा वीडियो देख सकते हैं क्या सर इसको?
वीडियो तो मिलेगा ही मिलेगा, पर वीडियो से अच्छा बेटर है कि सर जब क्लास हो तो एकदम प्रॉपर वे से सुनिए और क्वेरी उस टाइम पे पूछते चलिए।
एक बार सर डाउट क्लियर कर देते सर।
कैटेगरी ढूंढने के लिए बाद में बताऊंगा, आप देख लो वीडियो, कल की क्लास में आपका कवर करूंगा। चलो नेक्स्ट बताओ, किसको डाउट है और?
हाँ सर।
हाँ
हाँ सर जहाँ तक अ, मैं सर कि जैसे मुझे भी, मैं भी फर्स्ट टाइम जेम ही यूज कर रहा हूँ, आज फर्स्ट टाइम बैठा हूँ सर।
हाँ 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 हाँ
आपने बताया पहले कैटेगरी आप सर्च कीजिए।
हाँ हाँ
मैं जैसा कि मुझे सर कब बेचने हैं, मुझे कब बेचने हैं तो मैं कब को कैसे करूंगा सर, उसको अपलोड कैसे करूंगा उसको, ये आप बाद में बताएंगे क्या?
हाँ। लोड कैसे करना है वो बाद में डिसाइड करेंगे, फिलहाल हमें ये देखना है कि कब जेम पे है कहाँ पे, वो हम लोग देख रहे हैं, और उसके रूल्स एंड रेगुलेशन क्या है ये समझ रहे हैं।
ओके। ओके तो कब,
वो तो अभी बहुत बाकी है,
ओके तो कब सर्च करके उसके, ओके ठीक है सर। ओके
है ना। अभी जब तक आपको बेसिक ही नहीं पता चलेगा तो अपलोड डायरेक्ट अपलोड करेंगे तो आपके दिमाग के ऊपर से निकल जाएगा।
Hello sir.
हाँ मतलब कब डाल, कब डाल के उसमें सर्च कर लेंगे कौन से कैटेगरी में आ रहा है, फिर वो उससे आगे डिसाइड।
अभी तक सिर्फ आगे देखेंगे वो Q2 में है, Q3 में है, क्यू उसके रूल्स आपको पता होंगे। उसके बाद जब रूल्स पता होंगे तब हम लोग आपका अपडेट देखेंगे, ठीक है।
Sir hello
चलो बोलो नेक्स्ट।
सर ये जैसे जो प्राइस इसमें डले हुए हैं कोई भी कैटेगरी के प्रोडक्ट्स में हम देखते हैं, जब हमें उसको रिसेल करना है तो प्राइस को
sir
आगे बताएंगे, पहले तो फिलहाल यहाँ तक तो समझ लो यार तुम।
क्योंकि
आप लोग एकदम हवा की तरह आगे बढ़ रहे हो, इतना तो समझ जाओ पहले, इतना ही
ठीक है ठीक है।
sir
समझ में नहीं आ रहा है आधे लोगों को, फिर आगे कैसे चल रहे हैं कि हमको क्या लिस्टिंग करेगा तो बताऊंगा मैं सब और बाकी के रूल्स।
sir ये
Okay okay sir.
sir
हाँ बोलो।
क्यू वन से क्यू फोर तक जो आपने कंडीशंस बताए इसके जो प्रोडक्ट ऐड करने के हैं, यानी अभी खाली टाइम में स्टडी के लिए मिलेंगे ना?
हाँ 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 क्या सर?
क्लास शुरू होने के बाद अभी अभी कल
हाँ इसके वीडियो मिलेंगे ना आपको एप्लीकेशन पे।
नहीं, ये क्यू से क्यू फोर तक जो कंडीशंस हैं जो जो आपने पूरा रूल्स बताए।
वो नहीं, वो नहीं, नहीं नहीं है, नहीं है वो सब, वो आपको फाइंड आउट करके ही पता करना पड़ेगा।
ओके, आपके पास से नहीं मिलेंगे।
कैटेगरी के नोट्स जरूर मिलेगा। ठीक है। ममता मैडम बोलिए। ममता मैडम।
हेलो।
हाँ बोलिए, बोलिए मैडम।
हेलो। सर कोई अगर डीलर या डिस्ट्रीब्यूटर हमें ऑथराइजेशन कोड देने से मना कर दें, क्योंकि मैंने एक दो बार कांटेक्ट करने की कोशिश की तो वो थोड़ा सा।
नहीं देगा ना फिर, वो मेरी मर्जी है ना मैडम। मेरा एक कंपनी है BHAGAT TECHNO, आप उसका डीलरशिप मेरे से लेना चाहते हो, मैं भी शायद आप जम्मू से बिलोंग करते हो, मैं भी शायद, है ना।
ठीक है। हाँ।
तो यदि आप जम्मू, हाँ तो मेरा, आप चाहते हो कि BHAGAT TECHNO का एक ब्रांच मैं जम्मू में खोलूं, और मैं यदि मैं आप खोलूं, मैं नहीं दूंगा जम्मू में खोलने, तो आप खोल सकते हैं?
तो उस कंडीशन में। हम्म हम्म। ठीक है। नहीं।
नहीं खोल सकते, तो कॉमन सी बात है, वैसा ही है ना। मेरे मर्जी है, मेरी कंपनी है ना, तो मेरे मर्जी पे चलेगा ना मैडम।
तो तो उस कंडीशन में सर हमें बिजनेस भी करना है तो क्या ऑप्शन है?
नहीं, नहीं बिजनेस आप दूसरे कंपनी के साथ जाइए, या फिर आप उस बिजनेस को तो नहीं कर सकते,
ठीक है।
या दूसरा कंपनी के पास जाइए और दूसरे कंपनी का अप्रोच कीजिए जो आपको दे दे, है कि नहीं।
डील आ, डीलर तो सर ऐसा होता है ना कि सिटी में एक या दो होते हैं मेन।
ऐसा जरूरी नहीं मैडम, फिर बाकी लोग कैसे बेच रहे हैं? आप अप्रोच गलत है, सही अप्रोच पे नहीं जा रहे हो, है ना।
ठीक। ओके।
<laughs> आप कोई कंपनी के बेसिस कंपनी जैसे गोदरेज जैसी कंपनी है, वो डिस्ट्रिक्ट में एक ही लोगों को देता है, दूसरे लोगों को नहीं।
जी। जी। जी जी।
तो आप गोदरेज जैसे कंपनी के पास जाएंगे तो नहीं मिलेगा।
ओके।
आप आ जाओ ना मेरे जैसे कंपनी के पास, हीरा है ये सब लोकल ब्रांड में आ जाओ, देखो घर घर में वो वो तो वही है, ऑथराइजेशन है,
ओके। जी।
है कि नहीं? है मैडम।
सर एक्चुअली हमारा ना सारा ब्रांड में रहता है थोड़ा सा ना, इसलिए।
हाँ, नहीं नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, मिल जाता है मैडम, थोड़ा थोड़ा अप्रोच करना पड़ता है।
Okay okay sir.
थोड़े बड़े ब्रांड नहीं जाएंगे, छोटे ब्रांड पे जाइए, मिल जाता है।
ठीक। Okay sir.
Hello sir.
हाँ बोलिए।
अ, सर इसके अंदर मेडिसिन भी बेच सकते हैं आप?
आ बैठ सकते हैं कुछ मेडिसिन पर, जेम पे अभी मेडिसिन कम हो गए हैं, मेडिसिन नहीं है, धीरे धीरे वो क्यू वन कैटेगरी में शिफ्ट करने वाले हैं। मेन ड्रग लाइसेंस वगैरह ये बहुत सारे प्रॉब्लम की वजह से उस पर ऑब्जेक्शन आया और मेडिसिन सभी निकाल दिया। पर मेडिकल इक्विपमेंट और मेडिकल के आइटम जरूर है, मेडिसिन नहीं है। कुछ मेडिसिन की कैटेगरी है पर बहुत पुराने हैं और वो अभी जनरली बंद के जैसे ही है, प्रोडक्ट ही नहीं है। पैरासीटामोल जैसे पैरासीटामोल्स वगैरह थे, आ गया। हम्म, फिर मुझे लगता है आज इतने में ही खत्म करूंगा। देखो ये पैरासीटामोल है, पैरासीटामोल पर क्या है, सिरप है, ये सब है, पर इसमें प्रोडक्ट नहीं के बराबर है। पहले ही जो प्रोडक्ट चढ़े थे उतने ही है, उसके बाद और प्रोडक्ट नए अपडेट होना बंद कर दिए, इतना ही प्रोडक्ट है। ठीक है, तो जनरली अभी मेडिसिन के कैटेगरीज नहीं के बराबर है। और क्यू थ्री में पहली बात तो ये क्यू थ्री में होना ही नहीं चाहिए था। मेडिसिन क्या क्यू थ्री में होता है? हम भी ये तो हम भी बेच सकते हैं अनब्रांडेड में है।
नो सर।
मेरे पास विदाउट ड्रग लाइसेंस मेडिसिन बेचना अलाउड ही नहीं, तो फिर ये तो पहले ही गलत है।
जी।
एक्चुअली या तो क्यू टू में होना चाहिए या तो फिर क्यू वन में होना चाहिए।
जी।
चलो क्लियर, और कोई डाउट है किसी को? चलिए और दो कैटेगरीज है जो ज्यादा यूजफुल नहीं है पर समझने के लिए समझ लो। क्यू फाइव, जैसे हैंडक्राफ्ट आइटम जो है वो क्यू फाइव में थे, पर धीरे धीरे वो क्यू वन में शिफ्ट हो रहे हैं, तो अभी क्यू फाइव देखने को नजर में नहीं आता, कभी कभार आपको क्यू फाइव मिल जाएगा, बहुत कम, तो बहुत कम दिखते हैं। अभी धीरे धीरे वो क्यू फाइव, क्यू वन में शिफ्ट होता जा रहा है। और एक कैटेगरी है क्यू सिक्स, जिसको हम लोग बोलते हैं ODOP, ODOP one district one product, जो क्यू सिक्स कैटेगरी से बिलोंग करता है, ओडीओपी। देखो सब ओडीओपी क्यू सिक्स में है। ओडीओपी में प्रोडक्ट आप सेल कर सकते हैं, रीसेलर कोई भी हो सकता है, है ना, ठीक है, ये सब है ओडीओपी कैटेगरी। ओडीओपी मतलब वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। इसके अंदर भी प्रोडक्ट अभी फिलहाल जेम पे ज्यादा इसका डिमांड में नहीं है, तो ध्यान दे दो, मतलब थोड़ा समझ के रख लो, आगे जब भी यूज होगा तो हो सकता है। तो ये उस कैटेगरी को बोलते हैं जिस डिस्ट्रिक्ट में जो चीज फेमस है वो ओडीओपी की कैटेगरी में। तो विदाउट लॉगिन आप यदि जेम को खोलेंगे तो यहां आपको ओडीओपी मिलेगा, ओडीओपी। अब यहां पे आते हैं और यहां डिस्ट्रिक्ट स्टेट चूज करते हैं। जैसे बोलो कौन सा ले लो स्टेट बताओ,
हरियाणा सर।
हरियाणा। हरियाणा। अब हरियाणा में डिस्ट्रिक्ट, इतने डिस्ट्रिक्ट में प्रोडक्ट अवेलेबल है। यदि आपको लग रहा है कि मुझे डिस्ट्रिक्ट का फिल्टर नहीं लगाना है, डायरेक्ट सर्च कर दीजिए। हरियाणा में टोटल छह कैटेगरीज है जो फेमस है। उस डिस्ट्रिक्ट में फुटवेयर यहाँ का फेमस है, कर्नल में आयुर्वेदा का प्रोडक्ट कर्नल में फेमस है, है ना, तो ये आपको दिख जाता है। ऐसे ये जो कैटेगरीज आपको दिखते हैं ये क्यू सिक्स कैटेगरी में, मतलब उस डिस्ट्रिक्ट का वो चीजें फेमस है ऑल ओवर इंडिया, या हो सकता है ऑल ओवर वर्ल्ड, वो प्रोडक्ट क्यू सिक्स कैटेगरी में आएंगे, है ना। क्लियर, कोई डाउट है,
जी सर।
है ना। जैसे कि जम्मू, क्या मैडम फेमस है आपके, ममता मैडम जम्मू में?
सर मैं तो हरियाणा से हूँ।
अच्छा हरियाणा से हो, मुझे लगा जम्मू से हो। और जैसे अम्बाला से, ओके।
अम्बाला पं-
आ, जैसे देखो यहाँ पे सेफ्रॉन, ये तो आप लोगों को पता होगा, है ना।
अखरोट, वॉलनट्स वगैरह सर।
अखरोट, वॉलनट, वॉलनट फेमस है, ये सब चीजें अपने को जब पता है।
जी।
ये देखो, ये तो वॉलनट नहीं है, अलग कुछ है, ये वुड क्रेविंग है, अच्छा वॉलनट नहीं है, तो ये है हनी है, ये सब चीजें फेमस है। जैसे मेरा यहाँ महाराष्ट्र से है, महाराष्ट्र में काफी जगह से बहुत सारी चीजें फेमस है।
सर वो संतरे, ऑरेंज।
ऑरेंज परफेक्ट, कहाँ पे ऑरेंज? नागपुर में। तो और देखो ड्राई नागपुर ऑरेंज फेमस है ना।
नागपुर में।
ज्वेलरी मुंबई में, लातूर में सोयाबीन, कोल्हापुर के शुगर केन के आइटम, औरंगाबाद में प- पठानी साड़ीज बोलते हैं, साड़ी बहुत फेमस है, ये ऐड भी आता है। तो ये सब चीजें ऐसे फेमस है, तो आपको यहाँ पे दिखता है, दूसरे जगह पे भी है और भी, तो ये सब चीजें जहाँ का जो जो फेमस है वो चीजें दिखती है। क्लियर है? तो ये जो भी कैटेगरीज है वो क्यू सिक्स कैटेगरी से बिलोंग करेगा।
क्लियर है? कोई डाउट्स है?
क्लियर है सर।
क्लियर है। तो हम लोगों ने फिलहाल अभी टॉपिक्स तो वो कवर करने वाले थे, पर फिलहाल यही स्टॉप करूंगा मैं और आगे के लेक्चर्स नहीं लूंगा, नहीं तो आगे और भी थे, बीड के भी थोड़े पार्ट थे, एल वन था, डायरेक्ट परचेज था, वो हम लोग डे बाय डे फिर अभी सिलेबस के साथ ही मैं आपको कवर करते हुए चला जाऊंगा, है ना।
सर ये सेवन डेज में हमारा कितना जेम क्लियर हो जाएगा, कवर अप हो जाएगा?
नहीं मैडम, सेवन डेज में तो अभी जैसा आप लोगों के पहले दिन में ही मैं बता दिया, फर्स्ट दिन के लेक्चर में ही मुझे पता चलता है कि ये सेवन डेज में कवर हो गया।
<laughs>
आपके लेक्चर नाइन डेज चलेंगे।
ठीक है सर। एक और इशू है सर, ये जो टेक्निक्स है वो मुझे करनी थी, उसका क्या है, चार्जेस वगैरह कुछ अप्लाई होते हैं तो?
वो नहीं है मैडम, एल वन के ट्रिक्स अवेलेबल है, बाकी की चीजें सेलेबल सेल पे नहीं है मैडम, तो सॉरी।
सर फिर ये जो अ, ये जो करते हैं वो, वो उन्होंने कहाँ से सीखी है?
है ना, सिखाते हैं कुछ लोग है सिखा देते हैं, फिलहाल तो हमारे पास तो नहीं है मैडम, हम नहीं देते, क्योंकि मुझे पता है जो वो आज सिखाया तो कल बंद हो जाएगा।
जी सर।
ये चीजें ऐसी है ना जेम, ये ट्रिक है मैडम, ट्रिक है मतलब कैसा, जैसे ही सब लोग सीख जाएंगे ना ज्यादा बंद हो जाएगा।
हम्म।
अब जैसे कि मैं आपको डायरेक्ट परचेज के ट्रिक सिखा रहा हूँ, सर्विस में उसमें भी ट्रिक बोला हूँ सिखाऊंगा, तो मैं अब सिखाना पहले नहीं चालू किया था, अब सिखा रहा हूँ। अब धीरे धीरे वो जैसे सिखाऊंगा ज्यादा लोग सीखेंगे ना, बंद हो जाएगा जेब में, ये भी मुझे पता है। इसलिए ट्रिक बहुत लिमिटेड लोगों को ही मिलता था। हम तो पहले क्लास में ट्रिक सिखाते ही नहीं थे, पर अब अभी थोड़े थोड़े ट्रिक्स बताने लगा।
सर सर मेरा ना मेन एक इशू रहता है कि हम हम लोग करते हैं ना तो हमें जो एमआरपी होती है ना, इनवॉइस लगानी पड़ती है, वो लोग हमसे बिना इनवॉइस लिए प्रोडक्ट अप्रूव कर देते हैं। उसका ट्रिक देखना है कि वो कैसे है।
हो जाता है, सभी हो जाता है मैडम, मुझे में हर कुछ पॉसिबल है। देखो आपको शायद आपके कुछ टॉपिक्स यहाँ कवर हो जाएंगे, ट्रिक के कवर नहीं होंगे, पर जो प्रॉपर चलता है।
ठीक। सर एल वन के ट्रिक्स कौन से हैं?
मैडम अभी फिलहाल इस क्लास में हम लोग डिस्कशन नहीं करेंगे।
नहीं सर वो आप करवाओगे क्या? मैं ये सिर्फ ये पूछ रही थी।
नहीं, ट्रिक कवर नहीं, ट्रिक डायरेक्ट परचेज के ट्रिक कवर करूंगा, सर्विसेज के ट्रिक्स कवर करूंगा, एल वन के नहीं कवर करूंगा, है ना।
ठीक है सर।
ये मैंने बता दिया, जो ट्रिक कवर करूंगा वो ट्रिक्स बता दिया। स्वप्निल सर,
सर।
स्वप्निल सर
हाँ सर, क्यू टू कैटेगरी में अथोराइजेशन लिया था ओएम से, प्रोडक्ट अपलोड किया, पब्लिश भी हुआ।
बोलिए। हम्म, हाँ
उसका दूसरा भी एक प्रोडक्ट था कैटेगरी में साइज वाइज, तो दूसरा प्रोडक्ट भी पब्लिश हुआ मेरे तरफ से, लेकिन जब बायर सर्च करता है तो मेरा दूसरा प्रोडक्ट दिखता नहीं है।
हाँ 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 बराबर।
और विदाउट लॉग इन करके मार्केट प्लेस में कैटलॉग आईडी से सर्च करूँ तो भी दिखता नहीं है, तो उसके लिए कुछ टिकट राइज करूँ या कुछ सेटिंग का इशू है?
हम्म, कोई टिकट रेज नहीं, आपने प्रोडक्ट गलत तरीके से पब्लिश किया है। आपका प्रोडक्ट जो पब्लिश किया है वो सही तरीका नहीं, इसके वजह से आपको ये, हमारा प्रोडक्ट पब्लिश करेंगे तो हंड्रेड परसेंट दिखेगा ही दिखेगा।
ओके। हाँ। ओके। अच्छा मैं
उसके कुछ रूल्स रेगुलेशन और कुछ तरीका होता है सर, वो तरीके से आपको करना पड़ेगा जेब पे, तो दिखेगा ही दिखेगा, गारंटेड।
हम्म। Okay okay. ओके।
अच्छा।
हमारा प्रोडक्ट बायर को मैंने दे दिया तो हमारा प्रोडक्ट हमारे रेट पे आएगा ही आएगा, बायर को दिखेगा ही, गारंटी है,
हम्म। बराबर।
है ना। इसलिए तो हम, है कि नहीं, तो थोड़ा सा एकदम आपको क्लास करते जाओ, आपको समझ में आता रहेगा।
यस सर। तो उसको कैसा दुरुस्त करेंगे बाद में? <laughs> ठीक है।
सिर्फ इतना ही है, फोकस उस पे मत करो
हाँ। बर कि यही प्रॉब्लम सॉल्व करना।
जो आपको प्रॉब्लम आया है, खाली फोकस उस पे मत करो।
हाँ हाँ।
जितने चीजें बता रहा हूँ सब पे फोकस करना है। यदि आप उस पे फोकस करेंगे तो आप जेम नहीं सीख पाएंगे, इतना ही मेरा,
यस सर, यस सर। सही है सर।
मुझे पता है का एक ही है ऑर्डर लेना, पर ऑर्डर लेना इतना इजी नहीं है।
सही है सर। हाँ हाँ।
यदि ऑर्डर लेना इतना इजी होता और ये सब मैनिपुलेट करना इतना इजी होता तो मार्केट में इसकी वैल्यू दो परसेंट नहीं होती,
बराबर है।
सब लोग सीख जाते ना। आज आप दस लाख का ऑर्डर लोगे तो बीस हजार ऐसे ही मुझे देना पड़ेगा।
हाँ सर।
आप यहाँ पे छह हजार आठ हजार में क्लास कर रहे हो,
हम्म।
वो भी इतने सारी चीजें नॉलेज गेन कर रहे हो। तो देखो ये चीजें मेरा क्या है, नॉलेज देना काम है, इसको इंप्लीमेंट करने में आपको थोड़ा टाइम तो जरूर लगेगा, थोड़ा मेहनत आपको
यस सर।
जी सर।
है कि नहीं?
जरूर जरूर सर, जरूर सर।
आपको प्रॉपर एक ट्रैक जो जैसे स्वप्निल सर का था, ट्रैक नहीं पता था, पता ही नहीं चला क्या हो रहा है, तो वो ट्रैक जो है परफेक्ट ट्रैक सिखाने का काम मेरा है, वो मैं आपको जरूर अच्छे से सिखाऊंगा।
बराबर।
बाद में ऐसा नहीं कि मैंने सिखाया तो मैं ऐसा भी नहीं बोलूंगा, मैं सिखाने के बाद यदि थोड़ा सा भी आपने सीख लिया तो गारंटी है आपको थर्टी फोर्टी परसेंट ऑर्डर आप कल क्लास के बाद से ही लेना चालू कर दोगे।
जरूर।
पर जो हाई रेट के प्रोडक्ट है उसको थोड़ा आपको टाइम जरूर लगेगा, पर ऐसा नहीं कि ऑर्डर नहीं मिलेगा, उसके भी आपको ऑर्डर मिलेगा, है ना।
जी सर, जी। जी सर। जी सर।
सर एक बात पूछना चाहता हूँ।
दीप्ति सेनापति।
जी सर।
सर जी।
सर हम लोग पेस्टिसाइड और सीड्स में काम करते हैं, उसमें सर बहुत सारे ब्रांडेड मैन्युफैक्चरर हैं, वो लोग जेम में रजिस्टर्ड नहीं है, तो उनका प्रोडक्ट हम लोग जेम में सेल कर सकते हैं कि नहीं?
हाँ। हम्म हम्म हम्म। आ, पहला तो वो क्यू थ्री में है क्या, ये इंपॉर्टेंट है, या क्यू फोर में है?
हाँ, क्यू थ्री में है सर।
आप बेच सकते हो।
क्यू थ्री में है सर।
हाँ, उनका ब्रांड जेम पे आप ला सकते हो, उनके विदाउट एनी, उन वो नहीं आना चाहता है तो उनके प्रोडक्ट आप जेम पे ला सकते हो।
ठीक
हाँ, सिर्फ उनका ट्रेडमार्क आप लेके आओ, ठीक है।
ठीक ठीक
उनका ट्रेडमार्क आप मंगा लो, वो ब्रांड आपको आ- कल मंगा लो, परसों दो, दो दिन के बाद वो ब्रांड जेम पे रहेगा।
ट्रेडमार्क और क्या चाहिए सर?
सिर्फ ट्रेडमार्क और कुछ नहीं चाहिए।
ठीक।
सर एक बात पूछना चाहता हूँ।
सर एक मिनट, पहले एक का क्लास क्लियर होने दो, है ना। क्लियर है सेनापति सर?
जी सर।
नेक्स्ट बोलिए अभी।
सर मैं तो पहले से सुन रहा था, क्लास कर रहा था, बहुत अच्छा, बढ़िया, बहुत इतना बढ़िया से सर आपने क्लास किया है। जितना भी यूट्यूब देखा है मैंने किस किसी में भी अच्छा नहीं लगा, इसके लिए मैंने ये क्लास ज्वाइन किया था, बहुत अच्छा लग रहा था।
लेकिन सर मेरा ये किस्मत आज खराब है, मैं थोड़ा गांव में आया हूँ, मतलब नेटवर्क मेरा ज्वाइन होने से सर दो बार डिस्कनेक्ट हो गया सर, अभी फिर आ रहा है। तो इस इसका जो क्लास हुआ है उसका कुछ रिकॉर्डिंग सेकॉर्डिंग कुछ मिलेगा क्या सर?
हाँ हाँ, आज का लेक्चर पूरा आपको वीडियो मिल जाएगा।
मैं
मैं आपका आज का लेक्चर का आपको यूट्यूब का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, पर आगे के लेक्चर का आपको यूट्यूब पे लिंक नहीं मिलेगा, आपको BHAGAT TECHNO के ऐप पे ही मिलेगा। ठीक है, तो आप BHAGAT TECHNO का ऐप इंस्टॉल कर लो सब लोग, और मैडम आप लोगों को कनेक्ट कर देंगे। देखो आपका बैच नंबर क्या है,
जी सर, अब तो
आपका बैच नंबर क्या है?
टू फिफ्टी।
By three.
Two fifty three.
two fifty three, याद रखो है ना, आगे कभी भी डाउट पूछोगे तो सबसे पहले मैं बैच नंबर ही पूछूंगा आपसे, टू फिफ्टी थ्री।
बेस्ट।
तो वहां से आपका नाम चेक करता हूँ, क्योंकि अननोन बहुत कॉल आते हैं, तो पहले नाम चेक करता हूँ कि आप इसमें हो कि नहीं, तभी आपके प्रॉब्लम के सॉर्ट आउट मिलेंगे। तो ये इसमें हो, आ, मैं इसमें पहले पुराने कंटेंट ऐड कर देता हूँ, ओल्ड आपको दो लेक्चर का वीडियो देता हूँ ताकि आप पुराना लेक्चर भी देख पाओ। ओल्ड ये वीडियो अभी आपको नहीं दिखेगा, आपको एक्सेस देगा जिनके साथ आपका कंसर्न पर्सन जो भी है हमारे टीम का, वो पहले आपको एक्सेस देंगे। टू फिफ्टी वन का बैच पूरा ऐड कर देता हूँ, देखो शायद ये डे सिक्स, ये सर, हाँ ये आठ दिन का लेक्चर है तो पूरा। चलिए सेव, तो आपको दो लेक्चर के वीडियो मिलेंगे। ओल्ड वीडियो आपके लेक्चर में डाल दिया टू फिफ्टी थ्री में, और नए में जैसे जैसे लेक्चर होगा, एक आध थोड़ा टाइम लगता है इसको, ऐसे ऐसे आपको अपलोड हो जाएंगे। ठीक है, तो ये नए हैं और ये आपको यहाँ पे पुराने दिखने को मिलेंगे, ठीक है,
हेलो सर.
चलो क्लियर है? और कोई डाउट है किसी को कुछ पूछना है तो बताओ।
Hello sir.
हाँ बोलिए।
सर ये जो बायर सेलर का जो पेमेंट रहता है बायर के पास, ये कैसे रहता है, यानी कैसे होता है पेमेंट?
हाँ वो तो बायर कर,
गवर्नमेंट गवर्नमेंट का ऑफिस के थ्रू कैसे रहता है?
वो अलग पोर्टल है उसका, आप पीएफएमएस से कोई पेमेंट करते हैं और ग्राम पंचायत ई ग्राम स्वराज से पेमेंट करते हैं। अलग अलग डिपार्टमेंट का अलग अलग पोर्टल है, वहां से पेमेंट होता है। वो वो जेम नहीं, जेम से नहीं होता। अ, जैसे ही यदि ग्राम पंचायत में यदि आप काम कर,
उनका जो रहता है आरटीजीएस वगैरह, उनका जो बाय बेनिफिशियरी ऐड करके केवाईसी करके।
हाँ हाँ, तो उसके लिए अलग पोर्टल है उसका। हाँ हाँ हाँ, उसके लिए जैसे ई ग्राम स्वराज है, यदि आप ग्राम पंचायत में काम करते हो तो ये पोर्टल है, यहाँ से पेमेंट होता है।
हाँ हाँ, ई ग्राम
ठीक है, इस पोर्टल से। हाँ, मिनिस्ट्री ऑफ,
ये पहला हमारा केवाईसी सेलर का केवाईसी करा के लेते हैं।
हाँ वो अलग है। हाँ वो सब कुछ करा के फिर आपको यहाँ से पेमेंट होगा। बराबर है। दूसरा और एक पोर्टल है सेंट्रल गवर्नमेंट का, पीएफएमएस, यही सेम ये पोर्टल है, यहाँ से होता है सेंट्रल गवर्नमेंट का।
एक्चुअली सर सेंट्रल गवर्नमेंट का
और भी पोर्टल है अलग अलग पेमेंट के बहुत सारे।
सर ये जो अभी गवर्नमेंट के बायर लोग जो रहते हैं उनके पास फंड अवेलेबल रहने के बाद ही GEM PORTAL पे ऑर्डर निकालते हैं या कैसे रहता है ये?
बहुत सारे लोग फंड निकालने अवेलेबल होने के बाद निकालते हैं, कुछ लोग पहले भी निकाल देते हैं। ये अलग अलग बायर का अलग अलग रूल्स अपने हिसाब से वो लोग चलते हैं।
और सर ये जो चाइल्ड डिपार्टमेंट जो रहता है, वो शिक्षण विभाग जो, उसके जो ऑर्डर्स रहेंगे वो भी इसमें प्रोडक्ट ऐड रहेंगे क्या, रहते हैं?
हम्म। हाँ रहेंगे ना, वो डिपार्टमेंट यहाँ रजिस्टर्ड है तो रहेगा ना।
डिपार्टमेंट अगर बायर में रजिस्टर रहेगा तो फिर नहीं रहेगा तो भी हम ऐड कर सकते हैं हमारे हिसाब से।
हाँ रजिस्ट्रेशन करवाना भी सिखाऊँगा ना।
बायर, बायर के भी, बायर भी ऐड करके उसको हमें रिक्वायरमेंट ऐड करके हम इधर से कर सकते हैं।
हाँ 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 लोग बायर, हाँ बायर का रजिस्ट्रेशन करना सिखाऊँगा ना मैं आगे जाके।
Okay okay sir. Hello sir, hello,
हाँ बोलिए सर।
बायर का रजिस्ट्रेशन वो हो गया और वो ब- जो प्रोडक्ट है हम बायर के बायर को कॉन्फ़िगरेशन बोल के बायर की तरफ से ही हम ऑर्डर मंगा सकते हैं। यानी जो प्रोडक्ट रहेंगे
बायर के तरफ से। हाँ
बायर की तरफ से हम मंगा सकते हैं रिक्वायरमेंट लिखा के उनके पास।
हाँ मंगा सकते हो ना, सब लोग तो वही करते।
ओके ओके, thank you.
Sir
हाँ बोलिए।
सर
बोलिए सर।
अ, सर मेरा जो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं हुआ वो आगे बताएँगे क्या सर? जे जेम सर registration.
हाँ कल के Class, कल के क्लास में रजिस्ट्रेशन से ही चालू करेंगे, तब कवर कर दूँगा मैं आपके।
Okay thank you.
ठीक है, बाकी आपके आपके कंसर्न पर्सन को कांटेक्ट करो और आपको वीडियो का एक्सेस ले लो, पुराने लेक्चर का वीडियो मिल जाएगा, नए लेक्चर का आपको लिंक वगैरह प्रोवाइड करने को बोलता हूँ। ठीक है,
होगा सर।
कल यदि लिंक बदला तो कल बता दूँगा, लिंक बदल जाएगा, सेम लिंक रहा तो बता दूँगा कि सेम लिंक रहेगा। मैडम आप लोगों को आधे घंटे पहले व्हाट्सएप में आपके नंबर जो भी है उसमें अपडेट करवा कर देगी।
छः छः बजे ही शुरू होगा ना सर?
हाँ क्लास छः बजे ही चालू होगा।
ओके अब ऑफलाइन हो जाए।